Knock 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 knock, कौन आया? जरा चैट में बता दो कौन आया। तुम्हारा भाई आया। <laughs> God bless you all, welcome to this session. And आज हमने क्या पढ़ना है पहले ये बताता हूं, फिर आगे शुरू करते हैं सेशन को। आज हम पढ़ेंगे रिलेशन, जो कि 11th में एक बहुत ही इंट्रोडक्टरी सा टॉपिक है। रिलेशन होता क्या है, आप Sets पढ़ते हैं, Sets के बाद रिलेशन आता है, एंड then हम पढ़ेंगे फंक्शन क्या होता है और क्लासिफिकेशन ऑफ फंक्शन क्या है, यानी कि फंक्शन की टाइप्स क्या होती हैं। अगेन जो टाइप्स ऑफ फंक्शन है 11th में थोड़ा इंट्रोडक्टरी रहता है और 12th में इसके बहुत सारी अच्छे एप्लीकेशंस आती हैं एक ऑल टुगेदर नए चैप्टर में, which is called application of derivatives, right. And in the end we will do domain, which is quite important अगर हम functions चैप्टर की बात करें तो। ये हमने आज कवर करना है। सबसे पहले रिलेशन, रिलेशन के बाद फंक्शन शुरू होगा। पहले डेफिनेशन, मीनिंग क्या है, होता क्या है, एंड uh, इसके टाइप क्या है, and then domain of function. Domain of function will be the topic जहां से क्वेश्चन बन सकते हैं अगर हम कंपटीशन की बात करें। और जो फंक्शन का मेजर डेफिनेशन है बिगिनिंग में, वो कंसेप्चुअल बिल्डिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो this is what we are going to do today. God bless you all. हालत थोड़ी बेटर है, कल सेशन के बाद रात को थोड़ी सी आवाज फिर बैठी थी, then I took rest again, but अभी बेटर लग रहा है। I hope कि बेटर ही रहे। <laughs> गॉड ब्लेस यू ऑल। तो मैं कहा फटाफट शुरू करें, क्या बात है, एक बार फुल ऑन एनर्जी। अच्छा, एक ना पॉजिटिविटी ले आओ। एक बच्चा थोड़ा खेल रहा था तो उसको एक और हैशटैग पॉजिटिविटी से जवाब दे दो। एक यहाँ बच्चा ना तुम्हारी पॉजिटिविटी के साथ खेल रहा था, तो just show him your positivity and let us start the session with that good feeling, positive feeling. क्या बात है, let me see positivity है फटाफट से। या देखो आजकल ना तुम्हारा पॉजिटिव लिखना सिर्फ तुम्हें नहीं, तुम्हारे फ्रेंड्स को भी पॉजिटिव बनाता है और एक पॉजिटिविटी you know surrounding में फैल जाती है, तो वो बहुत जरूरी है। क्या बात, ये की ना एनर्जी वाली बात, वेरी गुड। तो with that good you know energy only, let us start the session. God bless you all and here I start the session. और सेशन शुरू करने से पहले मैं बता दूं, जो मैंने आपको प्रॉमिस किया था तुम्हारे भाई ने कि तुम्हारा माइक्रो कोर्स मैं लॉन्च करूंगा, तो बता देता हूं जिन जिन बच्चों ने सब्सक्रिप्शन ले लिया है उनको मैं बता रहा हूं कि मेरा माइक्रो कोर्स उनको कहां मिलेगा, जो कि उनके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, जिन्होंने सब्सक्रिप्शन ले लिया है। याद है ना मैंने प्रॉमिस किया था तुम्हारे लिए माइक्रो कोर्स लेके आऊंगा, वो अब शुरू हो गए हैं। अभी इलेवंथ के लिए लॉन्च कर दिया, कुछ टाइम के बाद मैं ट्वेल्थ के लिए भी करूंगा। अभी इलेवंथ का बता रहा हूं बेटा, आप जब सब्सक्रिप्शन लेके अपने होम पेज पे जाएंगे ना, यहां पे आपको माई कोर्स आएगा, उस पर क्लिक करना है। माई कोर्स पे यहां पे एनरोल मोर लिखा आएगा, फिर एनरोल मोर पे क्लिक करना है, राइट। उसके बाद यहां पे फिल्टर लगा देना है, मैथ का माइक्रो कोर्स, दैट्स इट। तो आपने पहले मैथ दबा देना है, ग्रेड तो आपका इलेवेंथ ही है। फिर आपने यहां पे अपकमिंग करना है क्योंकि मेरा कोर्स आने वाला है, ट्यूसडे से शुरू होगा।
अपकमिंग दबा देना है और यहां पे माइक्रो कोर्स दबा देना है। तो यहां पे वो कोर्सेज आ जाएंगे जो शुरू होने वाले हैं। और इनमें से तुम्हारे लिए जो मैं कोर्स लेके आ रहा हूं वो ये है algebra and trigonometry foundation 1। Do you all agree? Algebra और ट्रिग्नोमेट्री ऐसी चीजें हैं जो कि टेंथ में पढ़ी होती हैं, बट हमें ये नहीं पता होता उनमें से कौन सी चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, कौन सी नॉर्मल है। तो इसमें मैं आपको पूरा फाउंडेशन बनाऊंगा अलजेब्रा और ट्रिग्नोमेट्री का। मैंने 1 बोला है क्योंकि कुछ टाइम बाद मैं इसका एक दूसरा वर्जन 2 भी लेके आऊंगा तुम्हारे लोगों के लिए, right. So this is a micro course जो तुम्हारा भाई लॉन्च कर रहा है। आप इसमें व्यू डिटेल करेंगे तो आपको दिख जाएगा टीचर नेम क्या है, टाइमिंग क्या है, सब पता लग जाएगा। और इसमें हम क्या पढ़ने वाले हैं, जैसे कि कंसेप्ट ऑफ पॉलिनोमियल, आपको पॉलिनोमियल की इज्जत नहीं पता होती, जिस करके अलजेब्रा लुढ़क जाता है पूरे का पूरा। Generalising sine and cosine theta, आपको साइन थीटा कॉस थीटा की डेफिनेशन नहीं पता होती और उससे बहुत बड़ी चीजें आगे जो बनती हैं 11th में वो नहीं पता होती। तो यहां पे हम वो सब देखेंगे, ठीक है। सो फटाफट जिन्होंने ले लिया था सब्सक्रिप्शन, इसको आप एनरोल कर लेना, फ्री है आप लोगों के लिए। ओके, सो पर्पस बता दूं, इसका पर्पस ये है कि तुम्हारा 11th का किक स्टार्ट बहुत अच्छा हो। इसमें मैं वो चीजें पढ़ाने वाला हूं जिससे तुम 11th में एक चैंपियन की तरह स्टार्ट कर पाओगे, कोई दिक्कत ही नहीं आएगी। वो होता ना टेंथ में तुमने रियलाइज किया होगा कुछ बच्चे बहुत जल्दी चीजों को अप्रोच कर लेते हैं और कुछ सोचते रह जाते हैं यार ये कैसे दिमाग में आया। वो क्यों होता है? क्योंकि इन बच्चों को पता नहीं होता है कि किस टॉपिक पे ज्यादा स्ट्रेस देके उसको कंप्लीटली समझना है और किस टॉपिक को आप नॉर्मल करके टपा सकते हो, राइट। यहां पे वही होने वाला है तुम्हारे साथ कि यहां पे मैं तुमको वो टॉपिक पूरे पढ़ाने वाला हूं जिससे तुम्हारा टेंथ का जो वो चैंपियन वाला फीलिंग है ना, अगर वो खो गया था वो मुड़ के आ जाएगा। तो it will be like a bridge between tenth and 11th। Okay, God bless you. तो चलो भाई फटाफट सेशन पे आते हैं और इसको शुरू करते हैं। टन टन टणंग टणंग। आज थोड़ा सा वायर ढीला लग रहा है, एचडी में लिखा रहा है, चलो डोंट वरी, देखते हैं। ओके, गॉड ब्लेस यू बेटा। <clears throat> सो अभी हम करते हैं शुरू। तो सेट्स रिलेशन फंक्शन का लेक्चर 2 आज पढ़ेंगे relation, introduction to functions, function होता क्या है, and domain of a function. ठीक है, मजा आ रहा है भाई, गॉड ब्लेस यू। तो चलो फिर शुरू करते हैं इसके साथ ही फटाफट। और जो बच्चे अभी मुझे नहीं जानते हैं, पहली बार मिल रहे हैं, बेटा myself Arvind Kalia sir, I am HOD maths at Vedantu in 11th 12th wing, and of course about 11 years of experience, so many selections, best teacher award at national level 2 years back to back. तीसरे साल वो हो ही नहीं पाया, कोरोना ने तबाही मचा दी। And of course have attended national level camp, जो कि all over India only 50 to 60 candidates get selected for that. ठीक है, तो ये थोड़ा सा हमारे बारे में जो नए बच्चे हैं अभी नहीं जानते। और हाँ, तुम थोड़े नए बच्चे हो तो मैं ये बताना भूल गया, पुरानों को तो पता है तुम्हारे भाई को शौक किस चीज का है। तुम्हारे भाई को शौक है गाने गुनगुनाने का, डांस करने का, दोस्तों से गप्पे मारने का और बच्चों से ज्ञान और प्यार मोहब्बत की बातें करने का। ये आपके भाई को शौक है, बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। चलो विद that introduction, अगर सब्सक्राइब नहीं किया फटाफट कर दो। चैनल के 8 लाख सब्सक्राइबर पूरे होने वाले हैं, फटाफट इसको 8 लाख पे पहुंचा दो। खुद भी सब्सक्राइब कर दो, दोस्तों को भी बोल दो, पट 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 सब्सक्राइब करा दो, ठीक है। यस, एंड uh, इसके बारे में आपको सेशन के एंड पे मैं पूरा डिटेल में बताऊंगा, तुमको पता है, बट यस रिजल्ट्स बताने जरूरी है ताकि आपको पता हो कि जिस चैनल से तुम जुड़े हो, जो वो कंपनी है पूरा वेदांतु, वो क्या ब्रांड है बेटा। This year 100 percentilers in JEE main जो दो पेपर हो चुके हैं, 17 स्टूडेंट्स हैं। बड़े से बड़े इंस्टीट्यूट में भी ये नंबर 4-5 से ऊपर का नहीं होता। यहाँ पे ऐसे बच्चे जिन्होंने एक या एक से ज्यादा सब्जेक्ट में 100 परसेंटाइल लिया है JEE Main में, 17 हैं। 99 की बात करें तो 307 प्लस बच्चों ने 99 परसेंटाइल से ऊपर लिया। This is Vedantu, right. And एक बच्चे ने बड़ा प्यारा क्वेश्चन पूछा, उसको बाद में जवाब दूंगा, फन uh, वाला question Krishna. <laughs> So JEE advance 2020 की बात करें, 548 स्टूडेंट्स क्लियर्ड JEE advance, 548 students. एक बड़े से बड़े इंस्टीट्यूट का नंबर भी इतना नहीं होता। You can compare it. Online तो बेटा कोई आसपास भी नहीं है, इवन ऑफलाइन भी देखोगे तो भी आपको टक्कर का मुश्किल ही मिलेगा, ठीक है। तो this is what Vedantu stands for. और चाहे केवीपीवाई की बात करें, this year we have 54 selections. KVPY की बात करूं तो आप जो रेगुलर सब्सक्रिप्शन के बच्चे होते हैं उनके लिए केवीपीवाई का भी माइक्रो कोर्स चलाया जाता है। जब केवीपीवाई पास आ जाता है तो वो बच्चे वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट एक्सेस करते हैं और इसीलिए इतने सारे रिजल्ट्स आते हैं, right. God bless you. And क्या क्या फीचर होते हैं जब आप क्लासेस लगाते हो सब्सक्रिप्शन में, उसके बारे में डिटेलिंग मैं सेशन के एंड पे करूंगा, ओके। और ये एचडीएमआई आ रहा है क्योंकि आई वायर फिर ढीली लग रही है स्क्रीन की, चलो ठीक करते हैं बाद में। तो इसके बारे में कब बात करेंगे सेशन, अभी बता दो मुझे चैट में। जितने भी फीचर होते हैं सब्सक्रिप्शन के, जो कि काफी बच्चों को पता है, कुछ नए बच्चों को नहीं पता होंगे, उनके लिए मैं सेशन के एंड पे इसकी पूरी डिटेलिंग करूंगा, so that you can take a wise decision and join Vedantu subscription for a long term coaching, okay. सबसे बढ़िया प्लेटफॉर्म है कोचिंग के लिए। God bless you. And of course ये तो पता है डिस्क्रिप्शन में अब आएगा सेशन। चलो भाई सेशन शुरू किया जाए। और एक बार मैं फिर बता दूं, जो बच्चे, अच्छा एक चीज बताना चाहता हूं सब्सक्रिप्शन के बारे में कि इनडिसीसिव मत रहना यार। मैं आजकल बच्चों को बहुत कह रहा हूं, कोरोना के चक्कर में बच्चे इनडिसीसिव बहुत हो रहे हैं कि हाँ ज्वाइन करेंगे, सोचते हैं यार अभी यूट्यूब से ही पढ़ लें या कोचिंग ज्वाइन करें। कोचिंग ज्वाइन करें तो वो ज्वाइन करें कि जो ऑनलाइन पढ़ाते थे, या वो ज्वाइन करें जो पहले ऑफलाइन थे अब ऑनलाइन में आ गए हैं। कंफ्यूजन मत रखना, just be a good decision maker. एक डिसीजन लेके ज्वाइन जरूर कर लेना, that is very important, ठीक है। And completely choice is your, I can only suggest you कि वेदांतु के बारे में मुझे पता है कि it's very good, maybe the best one, बट आपका चॉइस अलग हो सकता है। I don't like, I am not going to impose on you, but yes I can tell you what is all good about Vedantu so that you can take a good decision. But take a decision, indecisive मत रहना। महीने के महीने निकल जाते हैं बच्चों के, फिर वो अगस्त अप्रैल मतलब अगस्त मई में जाके, अगर मई तो आ गया, अगस्त सितंबर में जाके जानते जागते हैं और फिर वो कुछ ज्वाइन करते हैं और उस चक्कर में पूरा लर्निंग खराब हो जाता है। सो फटाफट ज्वाइन जरूर कर लेना जहां भी करोगे। यहां का बता दूं, दो बैच शुरू हो चुके हैं, एक इंग्लिश बैच, एक हिंदी बैच। हिंदी वाला भी थर्ड मई को ही शुरू हुआ है, तो अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं आप फटाफट उस बैच में जा सकते हो। और अगर आप उसमें आप लगता है कि अगला बैच ज्वाइन करना है तो let me tell you, in every fifteen days एक नया बैच शुरू हो जाता है एंड you get choice कि आप पिछले में जाना चाहते हैं या अगले में जाना चाहते हैं, तो कोई टेंशन मत लेना, ठीक है। तो चलो इसके बारे में सेशन के एंड पे पूरा डिटेलिंग करेंगे। अब शुरू करते हैं आज का सेशन। तो लो भैया, सबसे पहले क्या है? सबसे पहले आएगा रिलेशन। देखो यार, रिलेशन की बात करें इससे पहले कि मैं रिलेशन शुरू करूं, मैं एक हल्का सा ब्रॉड आउट एक आउटलाइन दे दूं कि रिलेशन में क्या पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले आप रिलेशन में पढ़ोगे कार्टेशियन प्रोडक्ट। ये क्या होता है देखते हैं। Sets से जुड़ा हुआ एक टर्म है कार्टेशियन प्रोडक्ट ऑफ Sets. भैया Sets पे आपने यूनियन, इंटरसेक्शन, फलाना ढिकाना सब सीखा, ऐसे ही Sets का प्रोडक्ट भी होता है जिसको कि कार्टेशियन प्रोडक्ट कहते हैं। ओके, एंड uh, पहले वो पढ़ेंगे। इसको समझने के बाद यहीं से डेफिनेशन आएगी रिलेशन की, यहीं से डेफिनेशन आएगी रिलेशन की। जब आप रिलेशन पढ़ लोगे, यहीं से डेफिनेशन आएगी फंक्शन की, और फंक्शन के स्पेलिंग डी से शुरू होते हैं, याद रखना। ये आपका भाई बता रहा है डी से शुरू होते हैं, पता नहीं क्यों लिखा मैंने डी। <laughs> सो फंक्शन की डेफिनेशन आएगी। जब आप फंक्शन की डेफिनेशन पढ़ लोगे, फिर सबसे पहले आप यहां पे सीखोगे टाइप्स ऑफ फंक्शन, कि यार हमने डेफिनेशन सीखी पर ये कैसा कैसा दिखता है वो सीखेंगे। और उसके बाद बारी आएगी डोमेन की। डोमेन ये हमने आज सारा पढ़ना है, आज के सारे टॉपिक। आज डोमेन कवर होगा, डोमेन तक कवर होगा, डोमेन हम पढ़ लेंगे आज, ठीक है। शिवम गाना आज अगर सेशन के एंड तक मुझे लगा कि गला ठीक है तो आज गाना भी गाएंगे, क्योंकि तुम्हारे बैच में गाना गाने का मौका ही नहीं लगा। जब से आए हैं कुछ ना कुछ हिल ही जा रहा है, कभी कोरोना आ जाता है, कभी लॉकडाउन लग जाता है, कभी भाई का गला खराब हो जाता है। तो आज अगर सेशन के एंड तक गला ठीक रहा तो आज हम गाना गाएंगे, थोड़ी मस्ती करेंगे सेशन के एंड पे, ठीक है। तो this is what we are going to do today. तो let me straight away start from Cartesian product. Again it's a definition first of all. मैं एक एग्जांपल से डेफिनेशन का मतलब समझाता हूं। मान लो एक सेट है ए जिसमें है वन कॉमा टू, राइट, और एक सेट है बी जिसमें है कुछ भी ले लो, फाइव कॉमा सिक्स ले लेते हैं, चाहो तो एक और ले लो seven. Now what do we mean by their product?
A cross B. A cross B means इसमें पेयर आएंगे, दो दो एलिमेंट का पेयर आएगा। कैसा पेयर आएगा? जिसमें पहला एलिमेंट ए से होना चाहिए और दूसरा एलिमेंट बी से होना चाहिए। That's it. So one के साथ पहले पेयर बनाओ, वन कॉमा फाइव, फिर वन कॉमा सिक्स, फिर वन कॉमा सेवन, फिर ऐसे ही पेयर्स टू से बनाओ। कुछ बच्चे अभी प्रो के बारे में पूछ रहे हैं, बेटा बेटा जब एक बार सेशन शुरू होता है प्रो के बारे में फिर बीच में नहीं बात करेंगे, राइट। अभी सारा मुद्दा, सारा फोकस यहां रहेगा। सेशन के एंड पे आप सारी क्वेरीज क्लियर कर सकते हो। सेशन के एंड पे मैं डिटेल में बात करता हूं प्रो के बारे में, आप तब मुझसे सारी क्वेरीज क्लियर कर सकते हो, ठीक है। सो टू फाइव, टू सिक्स, टू सेवन, यही सारे पेयर बन सकते हैं, देख लो। तो जितने भी पेयर बन सकते हैं where first element is from A and second is from B is defined as A cross B. बड़ा ही प्यारा सवाल सर, वाई करली ब्रैकेट Sets, ये समझो, ये चैट में बता दो, do you all agree at the end of day ये भी एक सेट ही है, यस और नो? ये भी तो एक सेट है, it's a collection of elements. ये पहला एलिमेंट, ये दूसरा एलिमेंट, ये तीसरा एलिमेंट, ये चौथा, ये पांचवा, ये छठवां, ये भी एक एलिमेंट का कलेक्शन ही तो है। और जब भी हम सिंगल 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 एलिमेंट रखते हैं, ये एक एलिमेंट, ये दूसरा एलिमेंट, ये तीसरा, कौन सी ब्रैकेट लगाई जाती है? Curly bracket. That is why curly bracket. मैं का पता लग गया, can't. <laughs> Similarly B cross A, तो अब चैट में बता दो क्या मुझे तुम्हें बताने की जरूरत है कि सेम चीजें आएंगी बट पहला एलिमेंट बी से होगा, दूसरा ए से, यानी कि फाइव कॉमा वन, समझ रहे हो? अब उल्टे हो जाएंगे, पहला एलिमेंट बी से आ जाएगा, दूसरा ए से। तो चाहे इन्हीं को उल्टा कर दो, और चाहे अगर तुम एक प्रॉपर ऑर्डर में चलना चाहते हो तो पहले फाइव से दोनों पेयर बना दो, एक्चुअली ये बेटर रहता है ऐसे बनाओ ताकि कुछ मिस ना हो जाए। फिर सिक्स के साथ दोनों बनाओ, ऐसे ही फिर सेवन के साथ दोनों बना दो। तो ये हो गया कार्टेशियन प्रोडक्ट का मीनिंग। मीनिंग समझ आ गया तो डेफिनेशन तो क्या ही चीज है, पटाख से हो जाएगी। तो मीनिंग क्लियर हो गया, अब इसकी डेफिनेशन भी देख लो, पढ़ लो अपने आप ही। ए क्रॉस बी क्या है? इसमें ए कॉमा बी टाइप के एलिमेंट्स आएंगे सच that ए जो है कैपिटल ए में है और बी जो है कैपिटल बी में है। काम खत्म, राइट, काम खत्म। एक बच्चा कह रहा है थोड़ी सी आवाज बढ़ा दो, बढ़ा देते हैं बेटा, वैसे तो आवाज कम होनी चाहिए नहीं, बट अगर है तो यहां से बढ़ा देते हैं। एक मिनट रुको जरा बेटा, आवाज तो फुल पे है बेटा, बेटा साउंड फुल पे है, आपको शायद कुछ प्रॉब्लम, अपना वो देखो चेक करो, अपना वो माइक जो भी होता है वॉल्यूम वो चेक करो। ओके, सो इसके बाद क्या आएगा भैया?
ओ पेन नहीं गायब होना चाहिए, आगे आ जाओ। तो ये मैंने आपको समझा दिया, पेयर बन जाते हैं। सो वन के साथ ए, वन के साथ बी, वन के साथ सी, फिर थ्री के साथ ए, थ्री के साथ बी, थ्री के साथ सी, दो Sets हैं, बस पेयर आने हैं, that's it. Low ji, Cartesian product clear हुआ। ये जरा कितने बच्चे इजीली ऑब्जर्व कर पा रहे हैं चैट में बताओ, ये कितने बच्चे इजीली ऑब्जर्व कर पा रहे हैं बता दो फटाफट। कर पा रहे हैं, और शाबाश यार। देखो यार, ए में दो एलिमेंट हैं और बी में तीन एलिमेंट हैं, तो पूछा गया प्रोडक्ट में कितने एलिमेंट्स आएंगे। यार ये तो बड़ा लॉजिकल है, पहले वन के साथ तीन पेयर बनेंगे, फिर टू के साथ तीन पेयर बनेंगे, तो two time three, so two into three. तो फॉर्मूला क्या आ जाता है ये, number of element in A cross B is nothing but number of element in A into number of element in B. काम खत्म। सर हम दो ही Sets का प्रोडक्ट कर सकते हैं या तीन का भी प्रोडक्ट कर सकते हैं? मैं कहा बेटा तुम चाहे दस का प्रोडक्ट करो। मान लो ए है आपका वन कॉमा टू, बी है आपका थ्री कॉमा फोर और सी है आपका से सिक्स, और मैंने आपसे पूछा मुझे A cross B cross C बताओ, कर सकते हो। अब चैट में बता दो, do you understand it's very logical to say कि अब क्या आएंगे, ट्रिपलेट्स आएंगे। अब ट्रिपलेट्स, पहला ए से आएगा, दूसरा बी से आएगा और तीसरा सी से आएगा, ऐसे एलिमेंट्स आएंगे। तो जितने ट्रिपलेट बन सकते हैं बना दो, सारे बनाने पड़ेंगे, छोड़ कोई नहीं सकते। तो पहले वन के साथ थ्री सिक्स, फिर वन के साथ फोर सिक्स, फिर टू के साथ टू थ्री सिक्स, फिर टू के साथ टू फोर सिक्स, एंड मेरे ख्याल से खत्म हो गए। वन के साथ आ गया, टू के साथ सब आ गए, काम खत्म हो गया। तो जितने मर्जी हो बन सकते हैं। और बहुत लॉजिकल होगा अगर मैं तुमसे पूछता कि A cross B cross C में कितने एलिमेंट आएंगे, अरे प्रोडक्ट हो जाएगा N A into N B into N C. जैसा आपने दो के लिए ऑब्जर्व किया पिछली स्लाइड पे, दो के लिए ऑब्जर्व किया पिछली स्लाइड पे, सिमिलरली तीन के लिए भी सेम चीज होल्ड कर जाएगी। वेरी गुड, बच्चों ने आंसर बता दिया four, two into two into one, छा गए हुए। सो तुमको पता है कि Cartesian product is not an issue. अब तुम मुझे इसका जवाब दो और तुम्हारे जवाब के बाद फिर मैं बताऊंगा ये क्वेश्चन मैंने क्यों पूछा। सोचो, हिंट भी दिया है, सोच के जवाब देना, बस तुक्का नहीं मारना। I don't like तुक्के, तुक्के नहीं मारने। आपको ए में पता है दो एलिमेंट, बी में पता है तीन एलिमेंट और आपसे पूछा गया है number of subsets of A cross B. अरे छा गए वो, छा गए, दिल खुश कर दिया। तो यहां से मुझे ए क्रॉस बी के एलिमेंट्स तो पता लग गए कि छह होंगे, और ये हमने पिछले सेशन में ही सीखा है। किसी भी, अब देखो सर, किसी भी सेट में अगर छह एलिमेंट हैं तो उसके सबसेट कितने होंगे? Number of subsets of this set. A cross B भी एक सेट है, अभी देखा हमने, बिल्कुल टू रेस टू पावर जितने एलिमेंट है छह, छा गए टू पावर एन। तो let me conclude this part. पिछले सेशन में देखा था कि अगर एक सेट में पांच एलिमेंट हैं तो उसके सबसेट्स होते हैं टू पावर फाइव, एक सेट में चार एलिमेंट है तो उसके नंबर ऑफ सबसेट होते हैं two power four. A cross B में छह एलिमेंट हैं तो इसके कितने सबसेट होंगे? Two power six. Nice. अब पॉइंट आता है कि सर आप ये एकदम से सबसेट की ओर क्यों चले गए? अभी तो हमने बस मतलब समझा था कि ए क्रॉस बी होता क्या है। बेटा एक्चुअली ए क्रॉस बी के मीनिंग से ज्यादा कुछ है ही नहीं। सबसेट पूछने का मतलब क्या है ये आप मेरी दो स्लाइड्स के बाद समझोगे। दो स्लाइड वेट करो, तुम अप्रिशिएट करोगे कि तुमने ये निकाला था। देखो, ओ आ जाओ ए, रिलेशन बहुत ध्यान से सुनना। मैं पहले मीनिंग बता रहा हूं फिर डेफिनेशन पे जाएंगे। मैं फिर से वही लिख लेता हूं, वन कॉमा टू और बी ले लेते हैं थ्री फोर फाइव। तो आपको ए क्रॉस बी अच्छे से पता है, मैं फटाफट लिख देता हूं one three one four one five two three two four two five. लो जी फटाफट मैंने लिख दिए। अब मेरी बात ना ध्यान से सुनना। You all know that ये भी एक सेट है और इस सेट में टोटल छह एलिमेंट्स हैं। मैंने तुम्हें कहा इस सेट का ना कोई भी कोई भी एक सबसेट लिख दो। Let me call that subset R one. कोई भी सबसेट लिख दो, ठीक है, कोई भी, ठीक है सर। चलो चैट में बताओ, ये एलिमेंट रख लूं, ये रख लूं वन कॉमा थ्री, बोलो चैट में वन कॉमा थ्री रख लूं। मैं कोई भी एक रैंडम सबसेट बना रहा हूं, वन थ्री रख लूं, रख लो, लो जी वन थ्री रख लिया। वन फोर रखूं, बताओ वन फोर रखूं, वन फोर बताओ, वन फोर रखूं, रख लो, ओके वन फोर भी रख लेते हैं। वन फाइव रखूं, वन फाइव रखूं, मैं एक रैंडम सबसेट बना रहा हूं, कुछ एलिमेंट रख लूंगा कुछ नहीं रखूंगा। वन फाइव पे नो आ गया, चलो वन फाइव नहीं रखते। टू थ्री रखूं, टू कॉमा थ्री बताओ, टू कॉमा थ्री रखूं, टू कॉमा थ्री भी नहीं रखना। Two comma four, two comma four बताओ रखूं, two comma four, two comma four, yes, चलो टू कॉमा फोर, बस बहुत है यार, कितने लिखाओगे, चलो रख रख लिया। ये इसका एक सबसेट हो गया। You have created a relation from A to B. Sir हमने कहां क्रिएट किया? बेटा तुम्ही ने क्रिएट किया। Any subset of A cross B is called a relation from A to B. Sir ऐसा क्या? तो ऐसे तो हम बहुत सारे सबसेट लिख सकते हैं। हाँ लिख सकते हो। सर वो सारे के सारे रिलेशन होंगे ए से बी पे? हाँ बेटा होंगे। चैट में फटाफट आग लगा दो, डू यू ऑल एग्री, क्योंकि इसमें छह एलिमेंट हैं तो तुम चाहो तो इसके टू पावर सिक्स सबसेट्स बना सकते हो। यस और नो? इस ए क्रॉस बी के टू पावर सिक्स सबसेट्स बना सकते हो, वो सारे के सारे रिलेशन होंगे, वो सारे के सारे रिलेशन होंगे, सारे के सारे रिलेशन होंगे। So any subset of A cross B is a relation. Meaning clear हो गया, तुमने बना भी दिया। तो सर बाकी सब ठीक है, एक छोटी सी चीज बता दो, इसको नाम रिलेशन क्यों दिया गया, इसको नाम रिलेशन क्यों दिया गया? ओ बेटा तुम्हें सब सब ये तुम जो टाइप्स बोल रहे हो सब आने वाली हैं, यहां तुम्हारा बेस बना दिया, आगे देखो तुम पटाख पटाख जवाब दोगे। रिलेशन क्यों कहा गया बेटा? इसको रिलेशन कहने के पीछे का रीजन तुम अप्रिशिएट कर पाओगे अगर मैं इन चीजों को वेन डायग्राम में लिख दूं, वेन डायग्राम में लिख दूं। देखो ये रहा सेट ए वन टू और सेट बी थ्री फोर फाइव। ले भाई, I am going to represent one comma three as this, यानी कि वन ने थ्री से प्यार कर लिया, अब रिश्ता बना दिया। One comma four like this, one ने फोर से भी प्यार कर लिया, वन बहुत सारा प्यार बांटता है, एवरीबडी कम्स एंड भी प्यार ले लो मुझसे बस। तो वन ने थ्री को भी प्यार किया, वन ने फोर को भी प्यार किया और टू ने फोर को प्यार किया। तो अगर तुम इन पेयर्स को, इन पेयर्स को ऐसे रिप्रेजेंट करो तो डू यू ऑल एग्री कहीं ना कहीं ये फीलिंग आ रही है कि यार ए के एलिमेंट बी के एलिमेंट से रिलेट हो रहे हैं। Tell me in the chat, कहीं ना कहीं ये फीलिंग आ रही है ए के एलिमेंट बी के एलिमेंट से रिलेट हो रहे हैं। That is why the term relation. तो तुम्हें मीनिंग समझ आ गया, अब हम इसको प्रॉपरली पढ़ते हैं। लो भी डेफिनेशन पढ़ो फटाफट।
Let A and B be any two non empty sets, any subset of A cross B, any subset of A cross B is called relation from A to B, is called relation from A to B. तो जितने भी सबसेट हैं ए क्रॉस बी के, वो सारे के सारे अलग अलग relations हैं ए से बी पर। अच्छा sir, definition clear. For example, एक 1 3 5 है, एक सिक्स कॉमा सेवन है। मैं इसका ए क्रॉस बी लिखता हूं, 1 6 1 7 3 6 3 7, ए क्रॉस बी लिख दिया। इसका रैंडमली एक सबसेट उठाया, इसका रैंडमली दूसरा सबसेट उठाया, जितने मर्जी सबसेट उठाओ, ये एक रिलेशन है ए से बी पे, ये दूसरा रिलेशन है ए से बी पे, ऐसे जितने भी तुम सबसेट लिखते जाओगे वो सारे के सारे रिलेशन होंगे ए से बी पर, सारे के सारे रिलेशंस होंगे ए से बी पर। सर रिलेशन का मतलब समझ आ गया, और यह भी समझ आ गया कि रिलेशन वर्ड कहीं ना कहीं इंग्लिश वाला ही रिलेशन है, ए के एलिमेंट बी के एलिमेंट से रिलेट हो रहे हैं। चमक गया। फाइंड नंबर ऑफ relations, फटाफट जवाब दे दो मेरे को। आदेश उस पे आ रहे हैं बेटा, उस पे भी आ रहे हैं, शाबाश जवाब दे दो, शाबाश। Number of relations from A to B बता दो फटाफट। सबसेट्स। ओए शाबाश, ओ छा गए। एक बच्चा गलती कर रहा है, वो सिक्स बोल रहा है। बेटा सिक्स क्या है? ए क्रॉस बी के नंबर ऑफ एलिमेंट्स। तुमको ए क्रॉस बी के नंबर ऑफ सबसेट बताने हैं। टू पावर सिक्स, बिल्कुल सही पकड़ लिया, टू पावर सिक्स। तो जब भी तुमको वो नंबर ऑफ रिलेशन पूछे ना बेटा, तो तुमको नंबर ऑफ सबसेट बताने हैं ए क्रॉस बी के। एक बार चैट में सारे लिख दो, any subset of A cross B is relation, फटाफट लिख दो। या लिखो subset of A cross B is relation, ये लिख दो, subset of A cross B is relation, ये लिखो, लिखो फटाफट, ऐसे याद रहेगा, लिख दोगे ना फिर भूलता नहीं कभी भी। Subset of A cross B is relation, subset of A cross B is relation. तो जब भी रिलेशन की बात चल रही होगी आपने ए क्रॉस बी के सबसेट को दिमाग में ले आना है, दैट इज रिलेशन। बहुत बढ़िया यार, ये तो आपने खुद ही कर दिया, मजे मजे में कर दिया। अब आ गया भैया रिलेशन को बताने के तरीके क्या हैं। भैया मैंने तुमको बताना है कि यह रिलेशन ना ये है, तो मैं किस तरह से लिख के बताऊंगा, किस तरह से लिख के बताऊंगा। एक तरीका तो तुमको आता है, भैया बता दो क्या एलिमेंट है। ये मैंने एक एग्जांपल लिया है, ए है वन टू थ्री, बी है one three five seven. Do you agree? One comma one, two comma three, three comma five, A से बी पे रिलेशन है। Tell me in the chat, do you all agree?
One one two three three five, यहां से यहां पे एक रिलेशन है। और रादर आप इसको विजुअलाइज कर सकते हो कि ये जो है वन को वन से रिलेट करता है, टू को थ्री से रिलेट करता है, थ्री को फाइव से रिलेट करता है। ये तो एक तरीका हो गया बताने का। क्या इसका कोई और तरीका भी है बताने का? भैया मैंने तुमको एक रिलेशन बताना है तो कैसे बताऊंगा? या तो लिख दूंगा, दूसरा तरीका, या फिर उसका एक करेक्टरिस्टिक बताऊंगा कि यार y जो है ना वो टू एक्स माइनस वन आ रहा है। देखो वन जो है वो two into one minus one है, थ्री जो है वो two into two minus one है, फाइव जो है वो two into three minus one है। देखो मानते हो? देखो जरा, थ्री क्या होता है two into two minus one, five क्या है two into two minus one. यानी कि अब मैंने फॉर्मूला बता दिया, फॉर्मूला। तो या तो एलिमेंट्स बता दो सारे या उसका फॉर्मूला बता दो, बात तो है भैया रिलेशन क्या है बता दो, काम खत्म। और इसी चीज को लिखने का एक तरीका यह भी है, यहां पे ब्रैकेट्स लगी हुई थी, यहां ब्रैकेट नहीं लगाई जाती। इसे पढ़ना है आपने, x को y से रिलेट करता है ये वाला रिलेशन r, x को y से रिलेट करता है रिलेशन r, अगर ये वाली कंडीशन वो फुलफिल कर रहे हैं तो ऐसे लिख दो, ऐसे लिख दो, बस नोटेशन है, ऐसे लिख दो, ऐसे लिख दो, नोटेशन है, ठीक। सो लिखने का तरीका भी आ गया, ठीक है सर, ये तो क्लियर हो गया। या तो एलिमेंट बता दो या उसका फॉर्मूला बता दो। फॉर्मूला बताने के दो तरीके, या तो ब्रैकेट लगा के सेट बिल्डर फॉर्म में लिख दो या फिर ये ऐसे लिख दो, फर्क कोई नहीं पड़ता। वेरी गुड कृष्णा बेटा, सेशन के एंड पे anything apart from this we will talk in the end of session. ये पहला पॉइंट पढ़ो, ए पॉइंट पढ़ो, फटाफट ए पॉइंट पढ़ो, ओनली ए। अगर एक्स वाई रिलेशन में है, कुछ चल रहा है इनका, then we call y as the image of x and x as the pre-image of y. ये एक नोटेशन है या नाम है जो यूज होता है, उसे दिमाग में आपने रखना है। जरा यहां पे आओ, वन का इमेज वन है, टू का इमेज थ्री है, थ्री का इमेज फाइव है। आ गया समझ? नो यश, वो सही था बेटा, टेंशन मत लो। सो वन का इमेज वन है, टू का इमेज थ्री है, थ्री का इमेज फाइव है। अब तुम मुझे चैट में बताओ फाइव का प्री इमेज क्या है? फाइव का प्री इमेज क्या है? God bless you, God bless you बेटा, खुश रहो। प्री, हाँ थ्री है पीछे की ओर। तुम मुझे बताओ टू का इमेज क्या है? टू का इमेज क्या है?
थ्री है। वेरी गुड। सो इसको इमेज कह देते हैं, इसको प्री इमेज कह देते हैं। तो कभी ये टर्म आ जाए डरना नहीं, बहुत पप्पी सी टर्म है यार। मैंने तुमको, ओए सॉरी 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 सॉरी, ये क्या कर दिया मैंने यार, बंद पे दबा दिया, ओहो प्रेजेंट, और जस्ट अ मिनट, गलती से मैंने क्लोज पे दबा दिया था, बच गए। हम्म, पेन आ गया ऐसे। हाँ एक बात बताओ, मैंने तुमको अभी बताया कि ए क्रॉस बी का कोई भी subset, subset of A cross B is relation from A to B, ये डेफिनेशन है। तो बहुत ऑब्वियस सी बात है, subset of A cross A is relation from A to A. हाँ सर बिल्कुल सही है, बहुत ऑब्वियस सी बात है। ए क्रॉस बी का सबसेट जो है वो ए से बी पे रिलेशन है, ए क्रॉस ए का सबसेट ए से ए पे रिलेशन है। जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन, इस चीज को इन शॉर्ट, इन शॉर्ट कहा जाता है relation on A. So whenever they say relation on A, it mean relation from A to A, ठीक है। तो never get confused. So relation from A to B ऐसे लिखा जाता है, relation from A to A को शॉर्ट में रिलेशन ऑन ए कहते हैं। शाबाश। तो जस्ट अनोटेशन है, बस पता होना चाहिए। तो ये था आपका दूसरा point, relation from A to A is also called relation on A. तो अब हमें रिलेशन के बारे में सारे टर्म पता लग गए। थोड़ा बहुत टाइप देख लो यार। अच्छा पहले डोमेन एंड रेंज, उसके बाद टाइप। पहले डोमेन एंड रेंज, फिर उसका टाइप। वो कुछ नहीं है यार, ये जो होते हैं ना उसको डोमेन कहा जाता है, और ये जो होते हैं उसको रेंज कहा जाता है। जो पहले वाले एलिमेंट है उनको डोमेन कहा जाता है, जो दूसरे वाले एलिमेंट उनको रेंज कहा जाता है। काम खत्म हो गया। अब तुम मुझे बताओ, एक मैंने सेट लिया वन टू थ्री फोर और मैंने बी लिया फाइव सिक्स सेवन एट नाइन, और मैंने इसका एक रिलेशन लिखा one comma five, one comma six, two comma three. Tell me in the chat, tell me in the chat, इसका डोमेन क्या है, इसका डोमेन क्या है ये बताओ, इसका डोमेन। शाबाश, इसका डोमेन क्या है चैट में बता दो। One and two, very good, one and two, ये पहले वाले एलिमेंट, पहले वाले एलिमेंट, पहले वाले एलिमेंट डोमेन है, जो इधर बैठे हैं, जो कहीं पे जा रहे हैं, जो कहीं पे जा रहे हैं। और रेंज क्या है ये बता दो, रेंज क्या है इस रिलेशन की, रेंज क्या है, रेंज रेंज रेंज, शाबाश, फाइव सिक्स थ्री, जहां पे जा रहे हैं वो आपकी रेंज है। अगर मैं तुमको कहता कि यार इस ए के लिए और इस बी के लिए, यानी कि one two three four five six seven eight, ये जो रिलेशन लिखा है थोड़ा इसको प्लॉट भी करके बता दो, तो कैसे प्लॉट करते? वन को जोड़ा जाता फाइव के साथ, वन को जोड़ा जाता सिक्स के साथ, और टू को जोड़ा जाता, वो थ्री कहां से आ गया? हो हो पाप लगेगा पाप, वो बता तो देते, थ्री तो इधर है ही नहीं, वो बता दिया करो यार, ऐसा नहीं करते। एट लिख लेते हैं, चलो बता तो दिया करो, थ्री तो था ही नहीं उधर, तो टू गया एट पे। ऐसे इसको बना के दिखा देंगे, बन गया। बोला था आपने, ओ यार सॉरी मैंने मिस कर दिया। तो अगर यहां पे मुझे मेंशन करना है डोमेन, तो ये रही डोमेन। तो डोमेन क्या हो गए? जो कहीं ना कहीं जा रहे हैं, कहीं ना कहीं जा रहे हैं। और रेंज ये दोनों और आठ, ये आ गई range, collection of all images, जितने भी इमेज हैं वो सारी रेंज हो गई। वेरी गुड, एग्जैक्टली, शाबाश। तो ये रहा इसका डोमेन एंड रेंज का मीनिंग। सो डोमेन कुछ नहीं होता, ये पहले वाला एलिमेंट होता है, और रेंज कुछ नहीं, दूसरे वाला एलिमेंट होता है, और इसका कोई मीनिंग नहीं है, बहुत पप्पी सी चीज है। यहां पे आप एक टर्म देख रहे होंगे कोडोमेन। सर ये कोडोमेन कहां से आ गया? ये जो पूरे का पूरा बी है, पूरा बी, उसको कोडोमेन कहते हैं, इसको codomain. Tell me in the chat, सबको कोडोमेन और रेंज का फर्क समझ आ गया? फटाफट बोलो। कोडोमेन क्या है? पूरा बी, और रेंज क्या है? इसमें जो इमेज आ गए, इसके अंदर जो इमेज आ गए, जिसको तीर लग गया, जिसको प्यार कर दिया, जिसने जिसको प्यार कर दिया, वन ने फाइव को प्यार किया, सिक्स को प्यार किया, टू ने एट को प्यार किया, ये फाइव सिक्स एट रेंज है। फाइव सिक्स सेवन एट पूरे का पूरा बात करें तो कोडोमेन है। शाबाश। तो ये रहा डोमेन और कोडोमेन और रेंज का मुद्दा। और ये सेम टर्म्स आपको फंक्शन में फिर से आने वाली हैं, तो वहां पे इस पे फिर से डिस्कशन शुरू हो जाएगा, ठीक है। साथ साथ नोट्स बनाने भी नहीं बेटा, आपको सेशन के एंड पे इसका डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। सॉल्विंग करनी है सेशन के बाद आपने इसमें जितना भी आप पढ़ते हो। शाबाश, आगे आ जाओ जरा, यहां पे जाओ। अभी अभी हमने जो एग्जाम्पल किया उसी के जैसा एक और एग्जाम्पल, ये मुझे तुम करवाओगे अब, अब तुम्हारी बारी है, तुम्हारी बारी। ये रिलेशन की डेफिनेशन दी हुई है, y is equal to x plus one, और रिलेशन ऑन ए है। ऑन ए का मतलब ए से लेकर ए पर, रिलेशन ऑन ए मतलब ए से लेकर ए पर। तो जरा मुझे बताओ माइनस वन कहां जाएगा? Tell me in the chat, minus one कहां जाएगा? अभी तुम चैट में बताओगे मेरे को फटाफट।
तानिशा उसका कोई नाम नहीं होता, तानिशा, तानिशा उसका कोई नाम नहीं होता। कुछ बच्चे कह रहे हैं जीरो पे जाएंगे, कुछ कह रहे हैं कहीं नहीं जाएंगे। यार जाना तो जीरो पे चाहिए था, अगर x minus one है y को जीरो होना चाहिए था, पर क्या यहां पे जीरो है? Tell me in the chat, क्या यहां पे जीरो है? नो सर, यहां पे तो जीरो है ही नहीं, यानी कि ये कहीं पे जा नहीं पाएगा, जा ही नहीं पाएगा, क्या करे, मजबूरी है उसकी। अच्छा तो वन बताओ कहां जाएगा अब, वन कहां जाएगा? टू पर जाएगा। भैया y जो है वो x plus one है, तो टू कहां जाएगा? थ्री पे जाएगा। थ्री कहां जाएगा? फोर पे जाएगा। फोर कहां जाएगा? फोर कहां जाएगा बेचारा? फोर किसको प्यार करेगा? अक्षत बाजपेयी welcome बेटा, welcome back. आप हर सेशन में यही करने आते हो यार, तुम अच्छे खासे फ्री हो यार अक्षत, इतना भी वेला बंदा अच्छा नहीं होता बेटा। पर माने तुम फिर फ्री हो, टाइम पास के लिए आ जाते हो, पर हर बार एक ही डायलॉग, हर बार सेम डायलॉग यार, हर जगह पे सेम। मैंने फिजिक्स में देखा तो तुम फिजिक्स में भी यही काम कर रहे थे। वो इतना वेलापंथी अच्छी नहीं होती, तुम्हारा टाइम कीमती है, काम करो जाके, पढ़ाई करो, कहीं नहीं जा पाएगा यार। फोर को जाना था फाइव पे, फाइव आगे है ही नहीं, फाइव आगे है ही नहीं। तो अब तुम मुझे बताओ what is the domain, what is the domain, बता दो, what is the domain, what is the domain? Uh, one two three, ये वाले जो हैं ये डोमेन है, जिनको प्यार हो गया, जिनको प्यार हो गया। What is my range, tell me in the chat now, what is my range, range बताओ। टू थ्री फोर, जिनसे प्यार हुआ, दिल को इनसे प्यार हुआ, पहली बार हुआ, तुमसे प्यार हुआ, ठीक है जी, तो इनको प्यार हो गया। अब तुम मुझे बताओ कोडोमेन क्या है, कोडोमेन, कोडोमेन क्या है सर? ये पूरे का पूरा कोडोमेन है, यानी कि minus one, one, two, three, four, ये पूरे का पूरा कोडोमेन है। सारी टर्म्स क्लियर हो गई, मीनिंग बढ़िया। इन मीनिंग्स को दिमाग में रखना, सेम टर्म आगे जाके फंक्शन में यूज होंगी। बहुत बढ़िया, ले भैया ये सब क्लियर हो गया। ओ यार घटिया सा सवाल है, एक, एक सवाल देख लो फटाफट यार, अब तुम्हारे लिए कुछ नहीं बचा। ये लो, कहता है रिलेशन क्या है, ये फॉर्मूला दिया हुआ है, दोनों होल नंबर होने चाहिए और इसको सेटिस्फाई करने चाहिए, और बस डोमेन रेंज बतानी है। तो एक्स और वाई होल नंबर है और इसको सेटिस्फाई करते हैं। होल नंबर क्या होते हैं? जीरो से शुरू होते हैं, zero one two three so on. तो पहले एक्स को रखो जीरो, बताओ वाई क्या आएगा। एक्स को जीरो रखो, बताओ वाई क्या आएगा, बोल दो फटाफट।
गलती से भी प्लस माइनस मत बोल देना, I am so happy plus minus नहीं बोला भैया, दोनों होल नंबर हैं, तो अगर x zero है तो y बनेगा ओनली फाइव, माइनस फाइव नहीं बन पाएगा, होल नंबर है वो। वेरी गुड। अगर x one है तो ये बन गया रूट ट्वेंटी फोर। रूट ट्वेंटी फोर आ सकता है, रूट ट्वेंटी फोर आ सकता है क्या भाई? Tell me in the chat. मैंने यार x को वन लिया तो y आया root twenty four, root twenty four आ सकता है? नहीं आ सकता। Y दोनों होल नंबर है भैया, y whole number है। अच्छा x को टू लिया, y आया root twenty one, no whole number है भैया, आ ही नहीं सकता। फिर x को लिया थ्री तो y आ गया फोर, x को लिया फोर तो y आ गया कितना भाई थ्री, और जब x को लिया फाइव तो y आ गया जीरो। तो इसमें कौन कौन से एलिमेंट आए? जीरो कॉमा फाइव, फिर आया थ्री कॉमा फोर, फिर आया फोर कॉमा थ्री और फिर आया एंड में फाइव कॉमा जीरो। तो मेरे ख्याल से जवाब अब बहुत ही आसान हो गया। सबसे पहले पूछी गई डोमेन, तो मेरी डोमेन क्या आ गई? अब चैट में मत लिखो, टाइम मत वेस्ट करो, तुमको आता है। <laughs> तो जीरो थ्री फोर फाइव ये पहले वाले एलिमेंट। फिर पूछा रेंज क्या आई, अगेन चैट में मत लिखो, तुमको आता ही है। रेंज दूसरे वाले एलिमेंट फाइव फोर थ्री जीरो। मैं क्या पूरा मीनिंग समझ आ गया तुमको, सवाल थोड़ा कैसे पूछ लेते हैं ये भी समझ आ गया। बेसिक सा टॉपिक का टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी, शाबाश। <laughs> अब आता है टाइप्स ऑफ रिलेशन। रिलेशन कैसा हो सकता है, कितने बच्चों को समझ आता है? बेसिकली वो पूछ रहा है types of subsets of A cross B. बताओ कितनों को समझ आता है? बेसिकली वो ये पूछ रहा है types of subsets of A cross B. Tell me in the chat. Very good very good very good, exactly, क्योंकि रिलेशन कुछ और नहीं, ए क्रॉस बी का सबसेट ही होता है। शाबाश। तो बेसिकली वो पूछ रहा है कि ए क्रॉस बी के सबसेट्स कैसे कैसे हो सकते हैं। शाबाश। अब मैं फिर से लैंग्वेज चेंज कर रहा हूं। अगर उसने लिखा होता types of relation on A, कितनों को समझ आता है? बेसिकली वो पूछ रहा है types of subsets of A cross A. बताओ कितनों को समझ आता है?
<laughs> गॉड ब्लेस you Pranav. अगर वो पूछ रहा है रिलेशन ऑन ए, मतलब पूछ रहा है subset of A cross A कैसे हो सकते हैं। शाबाश, बहुत बढ़िया। तो बेटा कुछ नहीं है, घटिया चीज है। एम्प्टी रिलेशन, भैया अब एम्प्टी तो सबका ही सबसेट है, एम्प्टी तो सबका ही सेट सबसेट है। तो as empty is a subset of A cross A, therefore empty relation is defined. पहला क्लियर। दूसरे पे आ जाओ, यूनिवर्सल। अब यार हर एक सेट अपना सबसेट तो होता ही है। A cross A is a subset of A cross A, hence universal relation, यानी कि पूरा ए क्रॉस ए, पूरा A cross A. So let A be a sub, be a set, as A cross A अपना ही सेट सबसेट होता है, तो A cross A is called universal relation. So कुछ भी नहीं, सब कुछ। And this is little different identity relation, but not that much different, क्योंकि ये खुद अपना नाम बता रहा है, खुद ही बता रहा है एक्स को एक्स पे जाना है, A comma A, A comma A. So इस रिलेशन को कहते हैं आइडेंटिटी रिलेशन। क्लियर? एक चीज नोट की तुम लोगों ने, एक छोटी सी चीज नोट की, ये सारे के सारे जो हैं रिलेशन ऑन ए की बात हो रही है। देखो relation on A, relation from A to B की बात नहीं हो रही। नोट की बात ये, फटाफट बताओ, नोट की, यस। तो ऑलवेज रिमेंबर ये जो डेफिनेशंस हैं they are only for the relations on A, on A. कभी भी हम relation from A to B के लिए इनको डिफाइन नहीं करते, हम इनको रिलेशन ऑन ए के लिए डिफाइन करते हैं। अब क्यों ये नहीं पूछना, क्योंकि these are definitions, इनको ऐसे ही डिफाइन किया गया है। अब थोड़ा बहुत इनका एग्जाम्पल देख लेते हैं, थोड़ा क्लियर हो जाएगा। एग्जाम्पल कर लें फटाफट। ले भाई एक छोटा सा एग्जाम्पल से इसको क्लियर कर लेते हैं। मैंने सेट लिया वन कॉमा टू, एक सेट ले लिया, ओके। फिर मैंने ए क्रॉस ए लिखा, ए क्रॉस ए लिखे वन टू और दूसरा भी वन टू, इनका क्रॉस करना है भैया, ए का ए के साथ क्रॉस, तो वन के साथ दोनों पेयर लिखो और फिर टू के साथ दोनों पेयर लिखो। लो जी ये लिख दिए दोनों पेयर। अब सुनो मेरी बात ध्यान से, इसके जितने भी सबसेट्स हैं वो सारे रिलेशन है ऑन ए। इसका एक सबसेट है empty. Do you all agree? Empty. तो एम्प्टी सब ये जो है ये इसका सबसेट है, तो this is called empty relation. Empty relation mean इसमें कुछ है ही नहीं, कोई एलिमेंट नहीं है, कोई एलिमेंट नहीं है। अच्छा, दूसरा सबसेट ये खुद, do you all agree, ये खुद one comma one, one comma two, two comma one and two comma two, do you all agree, ये भी तो इसका सबसेट है, ये भी तो इसका सबसेट है। वेरी गुड। तो ये बना आपका यूनिवर्सल रिलेशन, यूनिवर्सल रिलेशन यानी कि पूरा A cross A as such, पूरा A cross A as such. तो इसे कहते हैं एम्प्टी रिलेशन, यानी कि इसमें यह बहुत नाम से जा रहा है, किसी को किसी से प्यार नहीं हुआ, खाली पड़ा है, देख पा रहे हो, किसी को किसी से प्यार ही नहीं हुआ, खाली पड़ा है, तो एम्प्टी रिलेशन है। यहां पे हर एक बंदे को हर एक से प्यार है, वन को वन से भी प्यार है, वन को टू से भी प्यार है, टू को वन से भी प्यार है, टू को टू से भी प्यार है, हर एक बंदा दूसरे से प्यार कर रहा है, राइट। तो ये हो गया यूनिवर्सल, यूनिवर्सल लव, हर जगह लव ही लव है, प्यार ही प्यार है। लास्ट, ये ध्यान से देखना, तीसरा मुझे जरा ये बताओ, one comma one, two comma two, do you agree ये भी इसका सबसेट है, ये भी इसका सबसेट है? हाँ सर, ये दोनों एलिमेंट यहीं से आए हैं। इसे कहते हैं आइडेंटिटी रिलेशन, आइडेंटिटी रिलेशन। एक छोटा सा पॉइंट सुन लो बड़ा, अगर मैंने, अगर मैंने टू कॉमा टू ना लिखा होता, अब ये आइडेंटिटी रिलेशन नहीं है। गॉट my point? अब ये आइडेंटिटी रिलेशन नहीं है। भैया वन कॉमा वन तो आ गया, टू कॉमा टू भी तो आना था, टू कॉमा टू भी तो आना चाहिए। तो जितने भी एलिमेंट ए में बैठे हैं ना, उनका सेम सेम पेयर आना ही चाहिए, राइट? ओके कृतिका बेटा, मैंने आपको जवाब दे तो दिया बेटा, हो तो गया। So this is two comma two. अब ये आइडेंटिटी रिलेशन है, तो this is called identity relation. तो तीनों क्लियर। लव you to Shera, God bless you. तो ये हो गई इनकी टाइप्स। ये पढ़ो अगले types. Relations can be further categorized into these four categories. जैसे आपने तीन टाइप पढ़ लिए, एम्प्टी, यूनिवर्सल और आइडेंटिटी, ऐसे ही ये चार टाइप्स और होती हैं जिनके बारे में आपको अभी नहीं सोचना, ये ट्वेल्थ के सिलेबस में आएंगी, यानी कि जब आप ट्वेल्थ में होंगे तो आप इनको पढ़ेंगे। तो और भी टाइप्स हैं, ठीक है। टोटल सेवन टाइप्स हो गई, थ्री जो हमने कर ली, फोर ये जो ट्वेल्थ में आएंगी। तो अगर ये टर्म आपको कोई कहीं दिख जाए, टेंशन नहीं लेनी, ये ट्वेल्थ का सिलेबस है, ठीक है। तनिषा बेटा, वो दूसरा चैप्टर है सेट, आप उसके लिए उस सेट को देखिए, पिछला ही सेशन था सेट, उसको पढ़िए, सब समझ आ जाएगा, ठीक है। गॉड ब्लेस यू, शाबाश।
आई शाबाश। तो ये आपने ट्वेल्थ में पढ़ना है, टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी। नाम क्यों दिखाए मैंने, कई बार बच्चा ना कोई बुक देख रहा होता है ऑब्जेक्टिव या कोई दूसरी बुक पढ़ रहा होता है और उसको ये नाम दिख जाता है, वो कंफ्यूज हो जाता है कि यार ये चीज़ तो मैंने पढ़ी नहीं थी, ये कहाँ से आई। तो बता दूं ये ट्वेल्थ में आएगी, ट्वेल्थ में। तो कभी आप ऑब्जेक्टिव बुक खोलो रिलेशन के लिए, प्रैक्टिस के लिए, और आपको ये नाम दिख जाए, डरना नहीं है, क्योंकि वो ऑब्जेक्टिव बुक है, उसने ट्वेल्थ इलेवंथ का रिलेशन एक जगह पे दिया होता है, जिस करके बच्चा कंफ्यूज हो जाता है, तो डरना नहीं है। शाबाश। अगला देखो भैया, अब आ गया मेन मुद्दा। रिलेशन तो छोटी मोटी प्यारी प्यारी चीजें थी, अब आ गया मेन मुद्दा Functions. फंक्शन शुरू किया जाए, मेन मुद्दा अब Functions. तो पहले फंक्शन से पहले फटाफट सारे लाइक ठोक दो अगर नहीं ठोका है, क्योंकि वही वही बात है, तुम लाइक ठोकते हो मजा बढ़ाता है यार, एक ना दिल खुश सा हो जाता है। <laughs> आ जाओ फंक्शन की बात करें। देखो यार फंक्शन ना, मैं पहले एक पूरा एक बेस बना रहा हूं, ध्यान से सुनना मेरी बात। ये बात तुम दिमाग में रखोगे तुम्हारा नियर बाय फ्यूचर बहुत अच्छा जाने वाला है, वरना जगह जगह पे लड़ खड़ाओगे। मैं नहीं चाहता तुम लड़ खड़ाओ, तो ध्यान से सुनो। फंक्शन जो है ना ओवरऑल करीबन तीन हिस्सों में पढ़ा जाता है, जिसमें से पहला हिस्सा इलेवेंथ में आता है जो हम पढ़ने लगे हैं, Functions. ओके, फिर फंक्शन का ही दूसरा एक दूसरा हिस्सा ट्वेल्थ में आएगा by the name of functions. Normally इसको फंक्शन वन, इसको फंक्शन टू कह देते हैं। और फंक्शन का ही तीसरा हिस्सा आएगा ट्वेल्थ में, जिसको कहते हैं application of derivative, application of derivative, जहां पे आप इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग फंक्शन का कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं। इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग फंक्शन का कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं। अब क्योंकि ये फंक्शन चैप्टर जो है दो तीन जगह पे टूट जाता है, इस करके बच्चों को इसकी सॉल्विंग में बहुत दिक्कत आती है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव बुक्स में सारे क्वेश्चन एक ही जगह डाले होते हैं और बच्चा पागल हो जाता है कि यार ये आता है नहीं आता है, ये मेरे को आना चाहिए, ये नहीं आना चाहिए, क्या सिस्टम है। तो लेट मी टेल यू, ये जो है आपका इलेवेंथ का पार्ट है जो हम शुरू करने लगे हैं, और ये जो नीचे की दो चीजें हैं ये आपके ट्वेल्थ का पार्ट है जो आपको ट्वेल्थ में आना है। सो आपने ध्यान क्या रखना है, फंक्शन के लिए जो सॉल्विंग करनी है उसको बहुत ही अकल से सॉल्विंग करनी है, ऑब्जेक्टिव बुक सीधे नहीं उठानी। कोशिश करो आपको जो कंटेंट आपका कोचिंग प्रोवाइड करता है या वेदांतु प्रोवाइड कर रहा है उसको सॉल्व करो। इस चैप्टर के लिए कह रहा हूं, इसके लिए अगर तुम सीधे ऑब्जेक्टिव उठाओगे बहुत जगह कंफ्यूजन आएगा, क्योंकि उसने सब कुछ एक साथ दिया होगा और वहां पे लग जाएगी, ठीक है, उस पे लग जाएगी। क्लियर है Deepak? This is eleventh class, eleventh के मुताबिक बात करेंगे। आप ट्वेल्थ के बच्चे हो तो आप कंफ्यूजन क्रिएट मत करो, राइट। आप अपना डाउट ट्वेल्थ में पूछना। वैसे बता दूं ट्वेल्थ में भी अगला सेशन जो है रिलेशन का ही है। इलेवेंथ के वो बच्चे जिनको ट्वेल्थ का रिलेशन भी पढ़ना है वो ट्वेल्थ का अगला सेशन मेरा लगा सकते हैं, जो कि कल है शायद वन थर्टी।
उसमें आएगा दीपक जो आप पूछ रहे हो, ठीक। So this is what function is all about. बताने एक बार चैट में बता दो, बताने का पर्पस क्लियर हो गया है? बताने का पर्पस क्लियर हो गया? चैट में बता दो। ये ऐसा है, इसकी सॉल्विंग के लिए ऑब्जेक्टिव सीधे मत उठाना, बहुत जगह पे कंफ्यूजन हो जाएगा तुमको। You will not be able to make out कौन सा पार्ट 11 है कौन सा 12th है। शाबाश। तो इसके लिए अपना कोचिंग का मटेरियल सॉल्व करना, जो, जो मैं प्रोवाइड करूंगा उसी को सॉल्व करना। Okay, so let me start with function. Function में सबसे पहले हम जो पढ़ने लगे हैं वो इसका डेफिनेशन है कि भैया होता क्या है। फिर हम पढ़ेंगे टाइप्स, कि कितने टाइप्स का होता है भैया, क्या क्या टाइप्स हैं इसके। जैसे रिलेशन पढ़ा, पहले डेफिनेशन पढ़ी होता क्या है, फिर पढ़ा क्या क्या टाइप्स है इसके, और फिर फंक्शन में ही एक टॉपिक आएगा डोमेन ऑफ फंक्शन, वो पढ़ेंगे। आज हमने ये कवर करना है अब, तो चलो इसको शुरू करते हैं। आ जाओ, डेफिनेशन बहुत प्यारी, तो दूसरी डेफिनेशन है, टाइप्स और भी प्यारे, बहुत ही घटिया, डोमेन, इसमें थोड़ी सॉल्विंग आएगी तो यहां पे जाके केयरफुल हो जाना। आ जाओ, सबसे पहले introduction to function. इंट्रोडक्शन क्या है? ओ भैया तुमको पता है कि फंक्शन क्या होता है, तुमको पता है। एक बात बताओ, अगर ये मैंने एक्स स्क्वायर लिखा है, मुझे एफ ऑफ थ्री बताओ, tell me in the chat. अगर एफ एक्स मैंने एक्स स्क्वायर लिखा है तो मुझे एफ ऑफ थ्री बताओ, tell me in the chat, बता दो, बता दो। नाइन नाइन नाइन, शाबाश। एक बच्चा कह रहा है प्लस माइनस नाइन, और बेटा क्यों खंजर खोप रहा है? सो थ्री का स्क्वायर is nine. मुझे एफ ऑफ फाइव बताओ। सर ऑब्वियस ही बात है, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव। बेटा ये फंक्शन ही होता है, ये फंक्शन ही है जो तुम करते आ रहे हो बचपन से, एटलीस्ट नाइन्थ से शुरू कर दिया था या नाइन्थ टेंथ में, जब तुम ऐसे वैल्यूज निकालने लग पड़े थे। This is function. The only thing is now आपको इस चीज को फॉर्मली पढ़ना है कि इसकी फॉर्मल डेफिनेशन क्या है, फॉर्मली क्या क्या टर्म्स इससे एसोसिएटेड हैं, अब वो पढ़ना है। नाइन से पढ़ते आ रहे हो। सो इंट्रोडक्शन क्लियर है, तुमको फंक्शन आता है पहले से ही। <laughs> आ जाओ, डेफिनेशन पढ़ते हैं पहले। ओए होए, ये तो पहले से पढ़ लिया, हाँ ये पढ़ो, ये इसकी फॉर्मल डेफिनेशन की ओर बढ़ रहे हैं। Basically function is just a relation having two particular characteristic. तो रिलेशन भी, फंक्शन भी एक रिलेशन ही होता है, बस उसमें दो खूबियां होती हैं। देखो आपने जो अभी पढ़ा, ये रिलेशन ही तो है, डोंट यू एग्री? ये थ्री को नाइन से रिलेट करता है, फाइव को ट्वेंटी फाइव से रिलेट करता है, यस और नो? ये रिलेशन ही तो है। तो फंक्शन भी रिलेशन ही है, राइट? बट उसमें दो खूबियां होनी चाहिए। वो खूबियां दो क्या है, सुनो, ये पढ़ो फटाफट, ए पढ़ो बी पढ़ो, फटाफट पढ़ो, ये खूबियां ही सबसे इंपॉर्टेंट हैं। फिर इसको याद करने का मैं तरीका भी बताऊंगा, इसको याद कैसे करना है ये भी बताऊंगा, पढ़ो फटाफट।
A function from A to B, that is f from A to B, is a relation such that all the elements of A are related to the elements of B. No element of A is related to more than one element of B. इसका मतलब क्या है? आरती बेटा यस पूछ लो बेटा, अब इतना दुखी क्यों हो रहे हो, इतना दुखी हो तो पूछ ही लो बेटा। सुनो इसको याद कैसे करना है। पहली कंडीशन कहती है कि ए के हर एक एलिमेंट को प्यार तो करना है। क्या करना है बोल दो? ए के हर एक एलिमेंट को प्यार करना है। All the elements of A are related to the elements of B, सबको प्यार करना है। ए ने ए में कोई खाली आदमी नहीं बैठ सकता, राइट? बिल्कुल। और दूसरा क्या कहता है भैया, थोड़ा सच्चे सच्चे दिल वाले बनना है, एलिमेंट को एक ही एलिमेंट से प्यार करना है, एक एलिमेंट दो एलिमेंट से प्यार नहीं कर सकता। आ गया समझ? No element of A is related to more than one element of B. तो इसको याद कैसे करेंगे? सबको प्यार करना है और एक बंदा दो को प्यार नहीं कर सकता, एक बंदा दो को प्यार नहीं कर सकता। आ गया समझ? ट्रू लव होना चाहिए। सो प्यार बांटना सबने है और ट्रू लव बांटना है, बेईमानी नहीं करनी बीच में। बहुत बढ़िया। तो जरा एक एग्जाम्पल से देखते हैं, एक एग्जाम्पल से देखते हैं। Which of the following relations on 4 5 6 is not a function? मैं एक एक को प्लॉट करके दिखा रहा हूं बेटा। रिलेशन ऑन दिस यानी कि फ्रॉम ए टू ए, ठीक है, मैं दोनों को प्लॉट करके दे, अब तुम मुझे अपना बताना, देखा तुमको मजा आने वाला है अभी। ले भाई, ए से ए पे बात चल रही है, रिलेशन ऑन ए। पहला क्या है बेटा? पहला सब बच्चों ने जवाब ही दे दिया, शाबाश। फोर जो है फोर को प्यार करता है, फाइव फाइव को प्यार करता है, सिक्स सिक्स को। ये तो बड़ा ही प्यारा सा प्यार हो गया। यस और no, tell me in the chat. हर एक बंदा प्यार कर रहा है, जिंदगी में खुश बैठे हैं। ए ऑप्शन तो बिल्कुल सही है यार, कोई दिक्कत ही नहीं है, ए में कोई दिक्कत नहीं है। अब आते हैं बी पे। फोर फाइव से प्यार करता है, करने दो भी। फाइव फाइव से प्यार करता है और सिक्स फोर से प्यार करता है। अब यहां पे एक बात ध्यान से सुनना, यहां पे एक बात ध्यान से सुनना, कईयों को यहां पे डाउट होता है, सर यहां तो फोर फाइव जो है एक से प्यार कर रहे हैं, क्या प्रॉब्लम क्या बेटा उसमें? मैंने पहले ही कहा था एक दो से प्यार नहीं कर सकता, बट दो तो एक पे प्यार कर सकते बेटा, दोनों का क्रश एक पे हो गया। समझ पा रहे हो? तो देखो सारे जने प्यार कर रहे हैं और हर एक बंदा एक ही से प्यार कर रहा है। अब यह अलग बात है कि ये दोनों एक ही पे मर मिटे तो क्या करें बेटा, लव ट्रायंगल बन गया।
Got my point? तो सबको क्लियर हो गया ये फंक्शन है। Tell me in the chat, ये फंक्शन है, बोलो फटाफट, बोल दो। शाबाश। हाँ, दोनों को एक पे क्रश हो गया, अब क्या करें बेटा, जिंदगी में अक्सर ये हो जाता है, तुम बड़े होगे तुम देखोगे कॉलेज में जाके जिंदगी में अक्सर हो जाता है ये। अगला आ गया, फोर गया सिक्स पे, फोर को सिक्स से प्यार हुआ, फाइव को फोर से प्यार हुआ और सिक्स को फाइव से प्यार हुआ। ला भाई अगेन साफ सुथरी जिंदगी चल रही, कोई लड़ाई भी नहीं हो रही, सभी अलग अलग से प्यार कर रहे हैं। मैं क्या जिंदगी बहुत बढ़िया है, ऐसी जिंदगी बढ़िया रहती है। अब लास्ट, लास्ट में आई शाबाश, बिल्कुल सही कहा यार, फोर ने तो फाइव से प्यार किया, फाइव ने फोर से प्यार किया और फाइव ने सिक्स से भी प्यार। ये देख रहे हो, ये ये धोखेबाज आ गया बीच में, ये बंदे नहीं चलेंगे हमें, ये चल ही नहीं सकते। कितनों को समझ आता है इसमें दो प्रॉब्लम है, tell me in the chat, दो प्रॉब्लम। सबसे पहले तो ये ये धोखेबाज निकला, पहली प्रॉब्लम। दूसरी प्रॉब्लम, बेटा ये खाली रह गया, इसने प्यार ही नहीं किया, सिक्स ने तो प्यार ही नहीं किया, ये तो थोड़ा ज्यादा सेल्फिश हो गया, अपने पे रुक गया। तो दोनों प्रॉब्लम आ गई, एक भी नहीं दो दो प्रॉब्लम आ गई। फाइव थोड़ा ज्यादा ही दिलदार निकला और सिक्स ने प्यार ही नहीं किया जिंदगी में। शाबाश, तो ये फंक्शन नहीं है। शाबाश, तो this is the way we can remember the definition easily. थोड़ा एग्जाम्पल देखो जरा प्यारा सा, ये एग्जाम्पल वैसे तो आपने देख लिया है, पर एक और एग्जाम्पल देखो। ए है माइनस वन वन टू, एक और एग्जाम्पल दिखा रहा हूं। ए है minus one one two, B है one four nine, one four nine. Function है एक्स स्क्वायर, एफ एक्स क्या है एक्स स्क्वायर, उसने फॉर्मूला दिया है अब। तो माइनस वन गया माइनस वन के स्क्वायर पे, वन गया वन के स्क्वायर पे और टू गया फोर टू के स्क्वायर पे। Do you all agree? तीनों ने प्यार किया, पहला कंडीशन फुलफिल्ड, और तीनों ने एक एक से ही प्यार किया। अब ये दोनों एक ही पे मर मिटे तो क्या करें, जिंदगी बढ़िया। ये फंक्शन है, ये फंक्शन है। और अब एक बहुत पुरानी बात बच्चे ने पीछे पूछी तो उसका जवाब दे रहा हूं, कितने जने समझ पा रहे हैं जब आप फंक्शन की बात करोगे, जब आप फंक्शन की बात करोगे तो ये पूरे का पूरा डोमेन होगा। Tell me in the chat yes और नो। जब तुम फंक्शन की बात करोगे तो ये पूरे का पूरा डोमेन होगा, क्योंकि सबको प्यार करना है, कोई खाली बैठ ही नहीं सकता, सबको प्यार करना है। तो ये पूरा डोमेन होगा हमेशा जब भी फंक्शन की बात करेंगे। आई शाबाश। हाँ, कोडोमेन और रेंज में फर्क है। तो tell me in the chat what is the range. यहां पे रेंज क्या है बता दो, रेंज क्या है बता दो, दो। <laughs> हाँ सूरज, बात तो तुम्हारी सही है, बट अपनी अपनी क्या करें जिंदगी, अपने अपनी जनरेशन है। ओके, वन कॉमा फोर ये मेरी रेंज है। कोडोमेन क्या है? कोडोमेन, कोडोमेन बता दो फटाफट।
सर पूरा बी है, पूरा बी कोडोमेन है, बी। सो आपको फंक्शन, अब मैं फंक्शन के कंसर्न में बात कर रहा हूं, तुम्हें डोमेन का मतलब पता है, तुम्हें रेंज का मतलब पता है, तुम्हें कोडोमेन का मतलब पता है। शाबाश, छा गए, ओ बल्ले। तो फंक्शन का मीनिंग क्लियर हो गया और दोनों को दिख रहा है सबको कि ये functions नहीं है, ऑब्जर्वेशन है, ये फंक्शन नहीं है। बेचारा इसने प्यार ही नहीं किया और यहां पे ये धोखेबाज बैठा है, इसने प्यार ही नहीं किया और वहां पे धोखेबाज है। ये दोनों ही फंक्शन नहीं है, ये दोनों ही फंक्शन नहीं है। Just an example to further strengthen your definition. बच्चा कह रहे कि हैंड रिटन में गेमर्स पॉइंट मैं चेक करता हूं। वैसे बता दूं, जब आप ये सेशन के बाद डिस्क्रिप्शन से नोट्स लेते हो ना, सीधे ओपन करोगे तो हैंड हैंड रिटन पार्ट नहीं आता। आप उसको डाउनलोड करिए पहले और फिर ओपन करिए, फिर आपको एनोटेशंस दिखेंगी। ये समहाउ कुछ पैटर्न है पीपीटी का, आप पहले डाउनलोड करिए उसको, फिर ओपन करिए, फिर उसमें एनोटेशंस दिखेंगी। ठीक है, अगर आप सीधे क्लिक करके लिंक को ओपन करेंगे जो डिस्क्रिप्शन में दिया होता है और वहीं पे एनोटेशन देखेंगे, वहां नहीं देखेंगे, उसको डाउनलोड करना पड़ेगा। ओपन किया, डाउनलोड किया, फिर आपको एनोटेशन दिखेंगी। ओके, अब आ जाओ यहां पे, थोड़ा अंडरस्टैंडिंग को ग्राफिकल की ओर लेके चलते हैं। ग्राफिकल की ओर ये मैंने एक ग्राफ बनाया हुआ है, तुम्हें ग्राफ देखना आता है। जरा मुझे ये बताओ, अगर इसको मैं कुछ x कह दूं तो डू you agree इस x पे ये भी वैल्यू आती है और इसी x पे ये भी वैल्यू आती है। Do you all agree? इस x से दो दो वैल्यूज आ रही हैं, इसको y1 कह देता हूं, इसको y2। Do you all agree? सबको ग्राफ देखना आता है, सबको ग्राफ बेसिक देखना आता है। इस x पे वैल्यू क्या है, जो ग्राफ पे वैल्यू होगी। अब तुम बताओ, क्या ये जो ग्राफ है ये फंक्शन का ग्राफ है? Tell me in the chat, क्या ये ग्राफ एक फंक्शन का ग्राफ है? नो सर। सर ये x दो दो से प्यार कर रहा है। F ऑफ x जो है वो y1 भी आ रहा है और y2 भी आ रहा है। ये तो गलत हो गया, धोखेबाज निकला, दो दो से प्यार कर रहा है, बिल्कुल जमा ही धोखेबाज है। अब इस पे आ जाओ, और यहां तो और भी तबाही है, देख पा रहे हो, और भी तबाही। ये वाला x ले लेते हैं, ये x पे ये वैल्यू भी आती है, ये वैल्यू भी आती है, ये वैल्यू भी आती है। देख रहे हो हाइट ऑफ, मतलब मैं क्या बोलूं लुच्चापंथी को, ये तो हर मतलब प्यार ही प्यार चली जा रहा है, फैलाई जा रहा है प्यार, राइट। तो सुनो मेरी बात, जिसको ग्राफ में हल्का सा कंफ्यूजन है, कोई भी ग्राफ हो और आपको किसी पॉइंट पे वैल्यू चेक करनी हो तो वैल्यू कैसे चेक की जाती है? ये वैल्यू होती है।
इस x पे वैल्यू ये आएगी, f of x one is equal to y one. ऐसे ग्राफ पे वैल्यू चेक की जाती है, ठीक है। ये मैं आपको दिखा रहा हूं ग्राफ पे कैसे देख के पता लग जाता है कि ये ग्राफ, क्योंकि हमें क्या लगता है कि ग्राफ ना फंक्शन का ही होता है, ऐसा जरूरी नहीं बेटा, ग्राफ तो कोई भी शेप बना देंगे, पर क्या वो फंक्शन का ही ग्राफ है, वो आप ऐसे देख सकते हैं। ये हाँ, ये महाधोखेबाज है। वेरी गुड, ये समझ आ गया। ग्राफ अगर मैं दे दूं आपको तो मुझे बताओ, ग्राफ देख के बता दोगे कि वो फंक्शन का ग्राफ है या नहीं? फटाफट बताओ। ये जो ग्राफ है क्या ये फंक्शन का ग्राफ है? Tell me in the chat, क्या ये एक फंक्शन का ग्राफ है? नो सर, नो सर, बिल्कुल नहीं सर। वैसे इसको ना देखने का एक आसान तरीका भी होता है। अगर तुमको एक वर्टिकल लाइन मिल गई, एक वर्टिकल लाइन मिल गई जो ग्राफ को बहुत जगह पे कट कर रही है, इसका मतलब वो ग्राफ फंक्शन का नहीं है, क्योंकि इस एक्स पे ये भी आ रही है वैल्यू, ये भी आ रही है वैल्यू और ये भी आ रही है वैल्यू। शाबाश। Now last one, now last one, ये बताओ क्या ये एक फंक्शन का ग्राफ है? क्या ये एक फंक्शन का ग्राफ है? बताओ। <laughs> एग्जैक्टली यस, ये है। तुम जो मर्जी एक्स उठा लो उस पर एक ही वैल्यू आती है, जो मर्जी एक्स उठाओ एक ही वैल्यू आती है। तो हर एक एक्स एक वाई से ही प्यार कर रहा है। शाबाश, बस छा गए पुत्र, और क्या चाहिए। इसको वर्टिकल लाइन टेस्ट भी कह देते हैं। अगर एक वर्टिकल लाइन ग्राफ को दो जगह पे कट कर जाए तो फिर वो ग्राफ फंक्शन का नहीं है। ग्राफ तो है बट फंक्शन का ग्राफ नहीं है। शाबाश। अब आगे चलो, क्लासिफिकेशन। भैया फंक्शन की क्या क्या टाइप्स होती हैं, सबको डेफिनेशन क्लियर हो गई है। डोमेन, रेंज, कोडोमेन, ग्राफ अगर गिवन है तो ग्राफ को देख के कैसे बताएंगे कि ये फंक्शन का ग्राफ है या कोई और ग्राफ है, राइट। आ जाओ। <laughs> Types, now types of function. देखो टाइप क्या होंगी, वही प्यार करने के तरीके हैं, कितने तरीके से प्यार हो सकता है वो सब टाइप्स में आएगा, वो सब टाइप्स में आएगा। तो पहले मैं बहुत ब्रीफ सा यहां समझा रहा हूं, पहले देख लो बिल्कुल वेन डायग्राम से, वेन डायग्राम से मैं बता रहा हूं प्यार करने के तरीके क्या क्या है। ए बी, पहला तरीका है सबने अलग अलग से प्यार किया। पहला तरीका, सबने अलग अलग से प्यार किया, इसने इससे प्यार किया, इसने इससे प्यार किया, इसने इससे प्यार, ये पहला तरीका, सबने अलग अलग से प्यार किया। दूसरा तरीका, भैया दो तीन जने ना एक पे ही मर मिटे, एक पे ही मर मिटे।
दो तीन जने एक पे ही मर मिटे। लैब, इसने इससे प्यार किया, इसने इससे प्यार किया, ये भी इसी पे ही मर मिटा और ये मान लो इस पे मर मिटा। ये तू क्यों आ गया भैया, गुस्सा क्यों खाते हो? तरीके समझ आ गए? एक ने एक से ही प्यार किया, इसमें दो तीन जने एक पे मर मिटे। इसको कहते हैं वन टू वन। नाम भी बता रहा है एक एक से प्यार कर रहा है, और इसको कहते हैं मैनी टू वन। ये मीनिंग समझ आ गया, मैनी टू वन, राइट। बहुत जने एक से ही प्यार कर बैठे। तो जैसा कि नाम है वन टू वन और मैनी टू वन, ये पहला कैटेगराइजेशन हो गया। वन टू मैनी नहीं होता। और tell me in the chat, do you all agree? One to many नहीं होगा। अगर एक ने ज्यादा से प्यार कर लिया बेटा, फिर तो वो फंक्शन नहीं रहेगा ना। Tell me in the chat, yes और नो। क्या ये फंक्शन है? क्या ये फंक्शन है? एक धोखेबाज बैठा है भैया, धोखेबाज आ गया, अब ये फंक्शन ही नहीं रहा, अब तो ये फंक्शन ही नहीं रहा। तो भैया वन टू मैनी तो होता ही कुछ नहीं है, तो वन टू मैनी नहीं होता, नहीं बोलना। ओके, अब आती है अगला, ये मैंने अभी एक बताया, अब दूसरा तरीका, दूसरा, अब आगे चले और जब जितने भी सामने लोग थे सारे के सारे किसी ना किसी के क्रश बन चुके हैं। जैसे कि यहां देखो, सारे के सारे किसी ना किसी के क्रश बन चुके हैं, और यहां देखो सिर्फ कुछ ही लोग हैं जो क्रश बन पाए, ये खाली रह गया। Do you all agree? ये खाली रह गया। तो जब सारे के सारे कवर हो जाते हैं उसको कहा जाता है ऑन टू, और जब कुछ बच जाते हैं उसे कहा जाता है इनटू। खत्म होगी बात, खत्म होगी बात। अब तुम मुझे बताओगे, मैं एक सवाल पूछूंगा तुमसे, फटाफट जवाब देना। हाँ, ये इससे मर मिटा, ये इस पे मर मिटा, ये इस पे मर मिटा, ये इस पे मर मिटा, एंड इसको हम मिटा देते हैं। आ, अब बताओ कि ये वन वन है या मैनी वन है? Tell me in the chat, this is one one और मैनी वन। फटाफट बताओ, वन वन है मैनी वन है? वन वन है या मैनी वन है ये बताओ। सर वन टू वन है, वन टू वन है, पक्का? अब मैनी टू वन है, बिल्कुल सही है सर जी। दो दो जने एक से प्यार कर रहे हैं, दोनों एक पे मर मिटे हैं, मैनी टू वन है। अच्छा ये ऑन टू है या इन टू है? ये ऑन टू है या इन टू है? क्या सारे के सारे क्रश बन गए या कोई रह गया यहां पे? ये ऑन टू है या इन टू है? बोलो बोलो, ये ऑन टू है या इन टू? ऑन टू है भैया, यहां पे कोई नहीं बचा, एक बच्चा इन टू बोल रहा है बेटा, ये मैंने मैंने एक डाला था, हटा दिया मैंने, वो यहां पे एक डॉट था, हटा दिया मैंने, ऑन टू है। तो मैं कुछ भी दे दूं आपको देख के पता लग जाएगा। So tell me in the chat, Venn diagram में तो देखना आ गया ना। हाँ अभी हम वैल्यू फंक्शंस पे जाएंगे, फॉर्मूले देखेंगे, बट वेन डायग्राम में तो देखना आ गया ना कि one one, many one, onto, into का मतलब क्या है।
है ना। अगर आ गया तो फटाफट ये भी बता दो मेरे को, बस तसल्ली हो जाए, डाउट ना रह जाए मेरे मन में। ये इस पे है, ये इस पे है और ये इस पे। बताओ ये वन वन है, मैनी वन है? बस एक बार क्लियर हो जाए, मेरे को कोई डाउट ना रह जाए। ये वन वन है या मैनी वन है? <laughs> हाँ इशू, जब मैं क्रश वाली बात करता हूँ साइलेंट कर दिया करो। वन वन है, वन टू वन। ये ऑन टू है या इन टू है? ये ऑन टू है या इन टू है? ऑन टू है या इन टू है? इन टू है, क्योंकि सर यहां पे एक खाली रह गया बेचारा, एक बेचारा बदनसीब रह गया, किसी का क्रश ही नहीं हुआ इस पे, किसी का क्रश ही नहीं हुआ इस पे। डन। तो फंक्शन को दो तरह से कैटेगराइज किया जाता है, एक है वन वन या मैनी वन, एक है ऑन टू या इन टू। शाबाश, आगे देखो अब। सो क्लासिफिकेशन के टाइप्स की अगर बात करें, फॉर्मली ये टॉपिक कवर होगा ट्वेल्थ में, जो कि तुम्हारा क्या आएगा, वही फंक्शन टू की बात मैंने की थी, फंक्शन टू की। तो इसके फॉर्मल मेथड प्लस टू में ज्यादा आएंगे, बट इलेवेंथ में एक बेसिक सा मेथड आपके स्कूल में भी है, उसके बेस पे थोड़े बहुत कंपटीशन के क्वेश्चन भी बन जाते हैं, तो वो मेथड हमने अब करना है। बट यहां तुम्हें बता दूं, एक बेसिक मेथड है जो आपके इलेवेंथ में है, जो हम करने लगे हैं बेटा अभी, बेसिक मेथड इलेवेंथ में है। दूसरा एक better method, better method twelfth में आएगा। किस चीज के मेथड? कि भैया फंक्शन को देख के पता कैसे लगाएंगे कि ये वन वन है, मैनी वन है, ऑन टू है, इन टू है, पता कैसे लगाएंगे। ठीक है, अभी तो हमने वेन डायग्राम से बस समझ लिया, सवाल में तो एक्चुअल फॉर्मूले दिए होंगे ना, फंक्शन दिया होगा। तो बेसिक मेथड इलेवेंथ में आते हैं, बेटर मेथड ट्वेल्थ में आते हैं, क्योंकि बेटर मेथड्स में डेरिवेटिव यूज होते हैं, डेरिवेटिव, तो वो ट्वेल्थ में आता है मैथ में। अभी आपका ये रहेगा, ये मैं बताता जा रहा हूं ताकि तुम सॉल्विंग के वक्त ध्यान दे पाओ, ओके, पता रहे तुमको। आ जाओ, ये मैंने बता दिया पहले, इन, इन, आ, वन वन फंक्शन को इंजेक्टिव भी कहते हैं, याद रखना, one two one, one two one को इंजेक्टिव फंक्शन भी कहा जाता है, इंजेक्टिव फंक्शन। ये वन टू वन फंक्शन है, इंजेक्टिव फंक्शन है। ये मैनी टू वन फंक्शन है, मैनी टू वन का कोई और नाम नहीं है, तो ये मत पूछना अब सर वन टू वन को तो इंजेक्टिव भी कहते हैं, क्या मैनी टू वन को कुछ और भी कहते हैं? नहीं, इसको मैनी टू वन ही कहते हैं बस, और कोई नाम नहीं, क्या करे जिंदगी में। जैसे कि अब फॉर्मूले पे आते हैं बेटा, फॉर्मूले पे do you all agree x cube एक वन टू वन फंक्शन है, दिमाग लगाओ, do you all agree x cube एक वन टू वन फंक्शन है, इसका वन पे वैल्यू वन आएगा, टू पे वैल्यू एट आएगा, थ्री पे वैल्यू ट्वेंटी सेवन आएगा, फोर पे वैल्यू एटी वन आएगा, अलग अलग वैल्यूज आएंगी, सबको अलग अलग से प्यार होगा। एंड do you agree ये मैनी टू वन है, x square many to one है, टू पे वैल्यू भी फोर आएगा, माइनस टू पे वैल्यू भी फोर आएगा, टू और माइनस टू दोनों फोर से प्यार करते हैं भैया, मैनी टू वन है।
अब मैं कर क्या रहा हूं, धीरे धीरे तुमको वेन डायग्राम से जो अंडरस्टैंडिंग ली है उसको धीरे धीरे अब प्रैक्टिकल मैथ में कैसा दिखने वाला है उसकी ओर लेके जा रहा हूं। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं, इनमें दिख रहा है कि आप डिफरेंट डिफरेंट एक्स दोगे तो वाई डिफरेंट ही आएगा, हर एक एक्स को डिफरेंट वाई से प्यार होगा। इसमें दिख रहा है ऐसे दो दो एक्स बैठे जिसको एक ही वाई से प्यार हो रहा है, एक ही वाई से प्यार हो रहा है। ओके शाबाश। अब ये रहा फॉर्मल मेथड। पहले मेथड पढ़ो, फिर इसको अप्लाई करेंगे, फिर मैं बताऊंगा कि ऐसा मेथड लगा के आंसर क्यों आता है। पहले मेथड पढ़ लो, पढ़ो फटाफट। आदित्य वो आगे आ रहा है अभी, आदित्य वो आ रहा है। कृष्णा हर एक चीज के बहुत सारे यूज होते हैं, पहले तुम पहले सीख लो फिर यूज भी आएगा, ठीक है। और सबसे बढ़िया यूज अभी तुम तुमको जब एक खत्म होगा क्लासिफिकेशन तब बताऊंगा कि सबसे बड़ा यूज क्या है फंक्शन पढ़ने का। लव you to. तो मेथड कहता है solve f x one equal to f x two. Solve this, if this implies x one equal to x two only then your function is one one, otherwise many one. अब देखते हैं कि क्या चीज है। आ जाओ एग्जाम्पल देखो भी, यहीं पे सॉल्व करेंगे। ए पार्ट देखो, ध्यान सुनो, मेरा फंक्शन है एक्स स्क्वायर, मुझे चेक करना है कि ये वन वन है या मैनी वन है। मेथड कहता है start with f x one equal to f x two, कहता है यहां से शुरू हो जाओ। पहले मैं तीनों में अप्लाई करके मेथड सिखाऊंगा, फिर मैं बताऊंगा कि इस मेथड से कैसे लॉजिकली कैसे आंसर आ रहा है, ठीक है। एफ एक्स वन क्या है, एक्स वन का स्क्वायर, एक्स टू पे आ गया एक्स टू का स्क्वायर। बेटा इसको इधर लेके आओ, x one square minus x two square, तो ये बन गया x one minus x two into x one plus x two. तो आपको यहां से क्या मिल रहा है, x one is equal to x two और x one equal to minus x two. Method ने क्या बोला था, मेथड ने क्या बोला था, मेथड ने बोला था if you get x one equal to x two only then function is one one, otherwise many one. क्या तुमको यहां पे x one equal to x two only मिल रहा है? नो सर, ये भी मिल रहा है साथ में, ये भी मिल रहा है साथ में, hence this is many one. लो जी पहला पॉइंट। अब आओ दूसरे दूसरे पार्ट पे आओ। एक्स पावर फाइव, मेरा फंक्शन है एक्स पावर फाइव, ये सारा कंसेप्चुअल बिल्डिंग है, ध्यान से देखना। मेथड कहता है शुरू करो f of x one equal to f of x two से, ये आ गया एक्स वन पावर फाइव, ये आ गया एक्स टू पावर फाइव। अगर दो नंबर्स का फिफ्थ पावर बराबर है तो आप उस नंबर के बारे में क्या कह दोगे, x one equal to x two. दोनों तरफ पे पावर ले ली वन बाय फाइव। तुम देख पा रहे हो यहां से क्या मिला, x one equal to x two only, कुछ और नहीं मिला, हेंस ये वन वन है।
तो अगर तो सिर्फ x one equal to x two मिले तो वन टू वन, अगर इसके साथ कुछ और भी मिल जाए तो मैनी टू वन। और अब, अब सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट सी पार्ट, जो कि मैक्सिमम बच्चे गलत करते हैं, मैक्सिमम बच्चे गलत करते हैं। मेरा फंक्शन है एक्स स्क्वायर, बट साथ में ना एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज दी हुई है, ये वाली चीज, एक्स जो है वो पॉजिटिव रियल है, ये आर प्लस का मतलब होता है पॉजिटिव रियल नंबर। यार आपने शुरू किया, अब ध्यान से देखना, शुरू किया f x one equal to f x two, तो x one square equal to x two square, यानी कि x one equal to x two और x one equal to minus of x two. Do you all agree? क्योंकि मुझे दिया हुआ है कि एक्स रियल पॉजिटिव है, तो ये वाला रिजेक्ट हो जाएगा। Do you all agree? Tell me in the chat. ये बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट आ गया, देखो उसने मेंशन कर दिया कि एक्स नेगेटिव हो ही नहीं सकता, तो एक्स वन जो है माइनस एक्स टू के बराबर तो हो ही नहीं सकता। शाबाश, तो आपको क्या मिला? Only x one equal to x two, यही मिला बस। तो जब भी ओनली मिलता है तो हम क्या कहते हैं? वन वन। पहले तो मेथड समझ आ गया, मैंने मेथड अप्लाई करना आ गया, बहुत ही घटिया मेथड अप्लाई करने के लिए, पप्पी सा मेथड है। अब इसका लॉजिक देखते हैं, अब इसका लॉजिक देखते हैं, अब इसका लॉजिक देखो, ध्यान से सुनो। जब आपने f x one equal to f x two रखा तो आप क्या कह रहे हो, आप क्या कह रहे हो कि एक्स वन एक्स टू पे ना वैल्यू बराबर है, यही कह रहे हो ना, यही कह रहे हो ना, x one x two same y से प्यार करते हैं, यस और no, tell me in the chat, यही कह रहे हो ना, x one x two same y से प्यार करते हैं, दोनों पे सेम वाई आ रहा है, यही कह रहे हो ना। अब अगर तो यहां से आपको मिला कि एक्स वन एक्स टू के बराबर है या फिर एक्स वन कुछ और चीज के बराबर भी है, तो आपके पास ये तो चलो ऑब्वियस है, डू यू एग्री? जब भी x one x two same y से प्यार करेंगे, एक पॉसिबिलिटी ये तो होगी होगी कि वो एक्स वन एक्स टू है ही बराबर, बट ये जो दूसरी पॉसिबिलिटी आ गई, इसने क्या बताया भैया, दो डिफरेंट एक्स हैं जो सेम वाई से प्यार करते हैं। Tell me in the chat yes और नो। दो डिफरेंट एक्स हैं जो सेम वाई से प्यार करते हैं, भैया मैनी टू वन हो गया, बहुत जनों को एक ही वाई से प्यार हो गया। अगर सिर्फ यही आता तो मैं कह देता भैया अलग अलग एक्स नहीं है, वो सेम ही एक्स था, ये दोनों सेम ही एक्स थे, अलग अलग थे ही नहीं। बट अगर साथ में ये भी आ गया, मतलब अलग अलग एक्स थे, अलग अलग एक्स थे जो एक ही वाई से प्यार कर बैठे, हेंस मैनी टू वन बन गया।
यश बेटा अगर दो नंबर की पावर देखो यश मैं बताता हूं, यश का बड़ा प्यारा डाउट है, सर आपने यहां से यहां से आपने ये कैसे लिख दिया, ये कैसे लिख दिया? नो डाउट अभी के लिए मैंने धक्का किया है बेटा, मैं एग्री कर रहा हूं, पर अभी वो धक्का ही करना है आपको, क्योंकि अब इस वक्त आप इसको, इस प्राइमरली अभी आप इसकी फैक्टराइजेशन नहीं जानते, इसकी फैक्टराइजेशन नहीं जानते। इसकी फैक्टराइजेशन होती है, ये नहीं कि होती नहीं है, होती है, बट अभी आपने वो सीखनी है। इसकी फैक्टराइजेशन होती है, this into something power four से, मतलब अभी वो आप सीखोगे जब आप अलजेब्रा सीखोगे, तो इसकी एक्सपेंशन भी आपको सिखाई जाएगी, इसके फैक्टर सिखाए जाएंगे, और वहां पे जाकर आपको पता लगेगा कि यहां से यही मिलता है। अभी के लिए वो धक्का ही है, अभी के लिए धक्का आपको सहना पड़ेगा, ठीक है जी, ओके। तो लो भैया ये हमने मेथड का रीजन समझ लिया, तो ये तो समझ हो गया, आगे चलो, ये तो सारे कर लिए, ये तो कर लिए। आ हा हा हा। अब बेटा देखो फिर से हम वन वन मैनी वन को थोड़ा ग्राफ से एनालाइज करते हैं। थोड़ी देर पहले हमने ग्राफ से देखा था कि फंक्शन है या नहीं, ये कैसे पता लगता है। अब ध्यान से देखना, अगर मैं तुमको एक ऐसा ग्राफ दूं और पूछूं कि क्या ये वन वन फंक्शन है या मैनी टू वन फंक्शन है, कैसे सोचोगे? ठीक है, पहले तो मैं तुमको फील कराता हूं कि ये मैनी टू वन है, और फिर मैं तुमको शॉर्टकट बताऊंगा। डू यू एग्री, अगर मैं इस y की बात करूं, इस y की, तो ये x भी इससे प्यार करता है और ये x भी इससे प्यार करता है। Tell me in the chat, do you all agree? Do you all agree? Tell me in the chat, do you all agree? इन दोनों x को एक ही y से प्यार है सबको। वेरी गुड, एक बच्चे ने एक्सपेंशन लिखी भी है, बट बेटा वो पावर फोर के लिए लिखी है आपने, फाइव के लिए नहीं लिखी थी। एग्रीड, एग्रीड। तो डू यू एग्री ये मैनी टू वन फंक्शन होगा, ये मैनी टू वन फंक्शन होगा? Do you all agree? भैया दो दो एक्स एक वाई से प्यार कर बैठे, ये तो मैनी टू वन है। यस सूरज आपने बिल्कुल सही लिखा है बेटा, बट आप, हाँ सही लिखा है, सही लिखा है, बिल्कुल सही लिखा है, हाँ जी ठीक है जी, हाँ। अब ये ये क्यों जरूरी है? सिर्फ मजे के लिए जरूरी है। आपको ग्राफ देख के कोई नॉर्मली पूछेगा नहीं कि ग्राफ देख के बताओ, बट इससे ना अंडरस्टैंडिंग बढ़ती है, अंडरस्टैंडिंग कि यार अच्छा ऐसा दिखता है मैनी टू वन फंक्शन का ग्राफ। और अब इसका जुगाड़ सीखो। जुगाड़ ये कहता है, जुगाड़ मतलब जो शॉर्टकट मेथड है कि अगर आपको एक भी ऐसी हॉरिजॉन्टल लाइन मिल गई जो ग्राफ को दो जगह पे कट कर रही है, तो वो फंक्शन मैनी टू वन होगा। सुन लो मेरी बात, एक भी ऐसी हॉरिजॉन्टल लाइन मिल गई जो ग्राफ को दो जगह कट कर गई, तो वो पक्के से मैनी टू वन फंक्शन का ग्राफ है, पक्के से। अब इसी लॉजिक को सोचते हुए बताओ, क्या ये मैनी टू वन है? क्या ये मैनी टू वन है? बताओ।
इसी लॉजिक तो सोच के बताओ कि क्या ये मैनी टू वन है? नो सर। सर आप कोई भी हॉरिजॉन्टल लाइन ले लो, कोई भी ले लो, कहीं पे भी ले लो, वो ग्राफ को एक ही जगह कट करती है। ऐसी कोई हॉरिजॉन्टल लाइन है ही नहीं जो ग्राफ को दो जगह कट कर जाए। हेंस ये वन वन है, कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा विजुअलाइज भी कर लें। इस एक्स पे वैल्यू ये आएगी, क्या ये वैल्यू किसी और एक्स पे आएगी? नो सर। इस एक्स पे वैल्यू ये आएगी, क्या ये वैल्यू किसी और एक्स पे आएगी? नो सर। तो हल्का हल्का ग्राफ को देखना भी सीख रहे हो, सिर्फ कुछ नहीं, इस एक्स पे वैल्यू, इस एक्स पे वैल्यू, बस इतना देख रहे हैं और कुछ नहीं देख रहे, राइट? नो यश, ऐसा सवाल JEE में नहीं आता, ये सिर्फ अंडरस्टैंडिंग के लिए है। कई बार कुछ ऑब्जेक्टिव बुक में थोड़े बहुत क्वेश्चन दिए होते हैं, बट ये सिर्फ एक अंडरस्टैंडिंग के लिए, क्योंकि धीरे धीरे जो हमारे फंक्शन चैप्टर का लास्ट टॉपिक आएगा वो आएगा ग्राफ्स। तो यहां से धीरे धीरे मैं आपको ग्राफ्स को देखना सिखा रहा हूं कि एक्स पे वाई देखते कैसे हैं, एक्स पे वाई देखते कैसे हैं। तो धीरे धीरे यहां से बेस बनेगा जो कि आगे जाके आपको ग्राफ प्लॉटिंग में हेल्प करेगा। एग्जैक्टली आ जाओ आगे। Surjectivity, surjectivity is the another name of onto function. तो ऑन टू फंक्शन को सर्जेक्टिव भी कहते हैं। सर इनटू को कुछ कहते हैं और नहीं बेटा, इनटू का कोई और नाम नहीं है। ऑन टू को सर्जेक्टिव भी कहते हैं, इनटू का कोई और नाम नहीं, इनटू को इनटू ही कहते हैं। और कितने बच्चे एग्री करते हैं इस डेफिनेशन के साथ कि ये डेफिनेशन है ऑन टू की। जो कोडोमेन थी वो रेंज के बराबर आ गई, यानी कि सब पे क्रश हो गया, सब पे क्रश हो गया, सब पे किसी ना किसी का क्रश आ गया, पूरा कोडोमेन रेंज के बराबर आ गया, चमक गया, आई शाबाश। तो ये इसकी फॉर्मल मैथमेटिकल डेफिनेशन हो गई। और आपको धीरे धीरे इस फॉर्मल डेफिनेशन को दिमाग में रखना है। ऑन टू मतलब रेंज इक्वल टू कोडोमेन, इसी को दिमाग में रखना है। 90% of students forget this definition after few days only, इसलिए बता रहा हूं दिमाग में रखना। Onto mean range equal to codomain, P जाओ इसको, range equal to codomain. Do you all agree? इसको सीखने के लिए, इसको सीखने के लिए मुझे रेंज के बारे में पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि सवाल में कोडोमेन तो दिया ही होगा, फंक्शन जो है ए से बी पे जा रहा है। ध्यान से सुनना, सवाल में मुझे दिया होगा फंक्शन जो है वो ए से बी पे है, तो मुझे डोमेन पता होगी, मुझे कोडोमेन पता होगी, रेंज के बारे में मुझे थोड़ा सीखना पड़ेगा। Do you all agree?
गजब, पॉइंट समझ रहे हो? रेंज के बारे में सीखना पड़ेगा धीरे धीरे। तो रेंज के बारे में पढ़ेंगे हम थोड़ा सा और अंडरस्टैंडिंग लेने के बाद, ठीक, क्योंकि रेंज को पढ़ने के लिए हमें कुछ टूल्स चाहिए, तो पहले वो टूल हम एक इकट्ठे करेंगे और फिर हम पढ़ेंगे। So we will be learning methods to find range in some time, मतलब कि करीबन थर्ड सेशन में, मतलब सेकंड सेशन से उसका बिल्डअप बनना शुरू हो जाएगा और थर्ड सेशन या फोर्थ सेशन में पूरे का पूरा रेंज एक टॉपिक आएगा। शाबाश। ओके, एक बच्चा कहता है सर रेंज रोवर, ओ मैं क्या नहीं पुत्र, रेंज रोवर नहीं, रेंज ऑफ अ फंक्शन। मैं बस एक चीज कोशिश कर रहा हूं तुम्हें टाइम टाइम पे वो बताता जाऊं कि कौन सी चीज कब आनी है इस चैप्टर में, प्लीज इसको लिखते जाना। ये चैप्टर अक्सर बच्चों को कंफ्यूज करता है, रीजन मैंने दे दिया क्योंकि ये टुकड़ों में आता है, थोड़ा इलेवेंथ में आता है, थोड़ा ट्वेल्थ की बिगिनिंग में आता है, थोड़ा ट्वेल्थ के एंड पे आता है, जिस करके बच्चा इसकी प्रॉपर सॉल्विंग नहीं कर पाता और कंफ्यूज रहता है, उसे लगता है कि उसको नहीं आता है। ऐसा नहीं कि उसको आता नहीं है, पॉइंट इसकी ये चैप्टर ही टुकड़ों में आएगा, तो इसकी पूरी अंडरस्टैंडिंग तुम्हारी बनेगी ही ट्वेल्थ में जाके, वो भी ट्वेल्थ के मिड पे जाके, ठीक है। तो इसको बहुत ध्यान से पढ़ना है आपने। आ जाओ, domain of a function. Sir इस टॉपिक में क्या पढ़ना है अब मैं बताता हूं क्या पढ़ना है, आ जाओ। अच्छा सुनो मेरी बात, मैंने तुमको एक फंक्शन दिया, सोच के बताना, एक फंक्शन दिया वन अपॉन एक्स माइनस टू, एक फंक्शन दिया और मैंने तुमको डोमेन नहीं बताई, डोमेन नहीं बताई, यानी कि अपने एक्स के वैल्यूज नहीं बताए। You all agree, function ऐसे लिखा जाता है ए से बी, ये डोमेन होती है, ये कोडोमेन होती है। ये क्या है, जिनको प्यार करना है, जो मेरे इनपुट्स हैं, मेरे एक्स के वैल्यूज हैं, वो यहां बैठे होते हैं। अब मान लो मैंने फंक्शन तो दे दिया, डोमेन नहीं बताई, और तुमसे पूछूं, और तुमसे पूछूं यार तुम बताओ ये कब डिफाइंड है, ये किस एक्स पे डिफाइंड है। Do you all agree, x equal to two के अलावा ये हर जगह डिफाइंड है। Tell me in the chat, do you all agree, x equal to two के अलावा ये हर जगह डिफाइंड है। Defined for x belonging to all real except two. तो जब भी वो फंक्शन का फॉर्मूला दे दे और डोमेन तुमसे पूछे, इसका मतलब है वो पूछ रहा है वो कहां कहां ये डिफाइंड है, बस ये बता दो, कहां कहां ये डिफाइंड है, बस ये बता दो, और कुछ नहीं। अगर समझ गए तो मुझे ये बताओ, अगर मेरा फंक्शन होता, सोच के बताना, जल्दी मत करना, मैं हिंट देता हूं, वो तुम्हें अच्छा कोई ना हाई फाई मत दिमाग लगाना, सीधी बात बताना। रूट ऑफ माइनस फाइव, मैं रियल नंबर्स की बात कर रहा हूं, क्या ये डिफाइंड है अनडिफाइंड है? रूट ऑफ माइनस फाइव, मैं रियल नंबर्स की बात कर रहा हूं, क्या ये डिफाइंड है या अनडिफाइंड है?
अदिति बेटा, अ, इलेवेंथ की क्लासेस फाइव टू सेवन फिफ्टीन के स्लॉट में होती हैं और इसके जो डिस्कशन क्लासेस हैं डीपीपी और पीवाईक्यू वो रात को आठ बजे होते हैं। ठीक, अनडिफाइंड है, बिल्कुल अनडिफाइंड है। रूट ऑफ माइनस वन बताओ, रूट ऑफ माइनस वन बताओ, डिफाइंड है या अनडिफाइंड है? हाँ, अब सोच के बताना, कुछ बच्चे गलती दे देते हैं। रूट ऑफ जीरो बताओ, रूट ऑफ जीरो डिफाइंड है अनडिफाइंड है? यहां पे कुछ बच्चे गलत होते हैं, सोच के जवाब देना। रूट ऑफ जीरो डिफाइंड है अनडिफाइंड है? डिफाइंड है, डिफाइंड है। रूट ऑफ जीरो जीरो ही होता है, रूट ऑफ जीरो जीरो ही होता है। अब मुझे तुम जवाब दो, अगर मैं तुमसे पूछूं मुझे इसकी डोमेन बताओ तो तुम क्या जवाब दोगे? Defined for x belonging to, इसकी डोमेन बताओ, ये कब डिफाइंड है, तो जवाब दो, ये कब डिफाइंड है। मुझे सारे एक्स बताने हैं, सारे एक्स, वो सारे एक्स जिसपे ये डिफाइंड है। After two, after two, after two, तुम टू और टू के आगे, टू और टू के आगे कोई भी एक्स ले लो, ये डिफाइंड है। पर अगर तुमने एक्स को टू से पीछे ले लिया, टू से पीछे ले लिया तो दिक्कत हो जाएगी। एक बार चैट में लिख दो मेरा भाई, मेरा भाई, अगर समझ आ गया है। एक्स को अगर टू से छोटा ले लिया तो दिक्कत हो जाएगी, अनडिफाइंड हो जाएगा ये। पर अगर तुमने एक्स को टू लिया है या टू से बड़ा लिया है तो कोई दिक्कत नहीं है, माशाअल्लाह खुश रहेगा, ये डिफाइंड रहेगा। मेरा भाई, मेरा भाई, गॉड ब्लेस यू, दिल खुश कर दिया। तो ये डोमेन का आपका बेस बन गया। डोमेन कुछ और नहीं, बस वो सारी एक्स की वैल्यू जिस पे फंक्शन डिफाइंड है और कुछ नहीं है। लो महाराज, Here in this section we will learn how do we find domain of a given function. It's primarily collection of all values of x for which your function is defined, is defined. जैसे कि हमने कर ही लिया अभी, y equal to one by x minus four, पूछा जाएगा कब डिफाइंड है, इसकी डोमेन क्या है। हम कहेंगे भैया तुम रियल के फोर के अलावा कुछ भी उठा लो ये डिफाइंड है, फोर के अलावा कुछ भी उठाओ ये डिफाइंड है। इसकी बात की मैं कहूंगा बेटा तुम थ्री और थ्री से आगे कुछ भी एक्स रख दो, एक्स की बात कर रहा हूं, एक्स को थ्री या थ्री से आगे कुछ भी रख दो ये डिफाइंड है। पीछे चलेगा तो अनडिफाइंड हो जाएगा, पीछे चलेगा तो अनडिफाइंड हो जाएगा। ठीक है जी, शाबाश। तो ये डोमेन का मीनिंग हमें क्लियर हो गया। पृथ्वी थोड़ा मुश्किल है बट आप ऑफकोर्स कोशिश कर सकते हो, लिख दो, अगर मैं बीच में पढ़ पाया तो I try my best. Okay, आ जाओ यहाँ पे। तो ये इसके बेसिक से रूल आ जाते हैं डोमेन के, ये तीन बेसिक रूल आते हैं। पहला रूल, भैया अगर कोई चीज डिनोमिनेटर में है तो वो जीरो नहीं होनी चाहिए। Do you all agree? Rules to find domain, अगर कोई चीज डिनोमिनेटर में है तो वो जीरो नहीं होनी चाहिए। अगर कोई चीज रूट के अंदर है तो भैया वो greater than equal to zero होनी चाहिए, क्योंकि रूट के अंदर नेगेटिव नहीं आ सकता, रूट के अंदर नेगेटिव नहीं आ सकता। और लॉग तुमको याद है ना, हमने पढ़ा था, लॉग तभी डिफाइंड होता है जब ए पॉजिटिव होता है, बेस पॉजिटिव होता है और base not equal to one होता है, और base not equal to one होता है। तो ये तीन रूल आपको दिमाग में रखने हैं जब भी यू आर फाइंडिंग डोमेन। ये जो चौथा डी है, ये नोट है, अभी के लिए इसको पी जाओ, जब सवाल में आएगा तो तुम्हें फील करवाऊंगा, अभी के लिए बस पी जाओ, फिर सवाल में तुमको फील करवाऊंगा। अगर तुम एफ प्लस जी की डोमेन की बात करो तो वो होता है domain of f intersection with domain of g. अभी के लिए बस पी जाओ, सवाल में तुमको रियलाइज करवाऊंगा, ठीक है जी। एफ प्लस जी की डोमेन क्या होगी? इन दोनों की डोमेन का कॉमन पार्ट, इंटरसेक्शन, इंटरसेक्शन। शाबाश। अब हम थोड़ा क्वेश्चन देखने शुरू करते हैं फटाफट, मैं कहा ऐसे पटाख से निकालने। आ जाओ भाई, please mark my words, the way I am interpreting it, the way I am writing it, वो ध्यान से सुनना। वैसे अगर सुनोगे तो तुम्हारा अंडरस्टैंडिंग बहुत स्ट्रांग रहेगा। मुझे पूछा का डोमेन, तो मैं क्या लिखूंगा, सुनो मैं क्या लिखूंगा, इट इज, या इट से भी बेटर मैं लिखूंगा y, y is defined if, भैया y यानी कि ये पूरा function is defined if x square minus nine is not zero, my denominator should not be zero, so x is not equal to three और माइनस थ्री। तो what is your answer? Your answer is all real except minus three and three. इनके अलावा x कुछ भी हो सकता है, बिल्कुल सही जा रहे हो, but please listen carefully, okay, listen carefully, मेरे वर्ड्स पे ध्यान देना बेटा। Again I will write y is defined if, मेरे वर्ड्स पे ध्यान देना, फिर कह रहा हूं रूल याद करना अलग होता है, उसका एक डीप अंडरस्टैंडिंग वहां से क्लियर होता है कि टीचर कैसे बोल रहा है उस चीज को, ठीक है। तो y is defined if, भैया ये पूरा डिफाइन कब होगा? जब रूट के अंदर की जो चीज है, रूट के अंदर की चीज वो greater than equal to zero है। इस पे 10 सेकंड लगाओ, मुझे पता तुम में से काफी बच्चे कहेंगे तो आता है सर, 10 सेकंड लगाओ, I am telling you, बहुत बच्चे गलती करते हैं इसमें। ये डिफाइंड होगा अगर ये जो अंदर की चीज है, अंदर की चीज वो greater than equal to zero हो जाए। पी जाओ फटाफट। Prithvi, that is a definition. Definition पे कभी वाई नहीं बोला जाता Prithvi, okay. Definition is never challenged, definition is to be taken as a definition, okay, it is defined like that. Definition के बेस पे जब तुम क्वेश्चन करते हो तो क्वेश्चन पे तुम चैलेंज करते हो कि why this step, why that step, ऐसे क्यों सोचा गया, वैसे क्यों सोचा गया। Definition is never to be challenged, definition is taken as such, it is defined like that, okay.
God bless you. तो आपने कहा कि भैया ये रूट खुश होगा, मैं बोलूंगा खुश होगा, ये रूट खुश होगा अगर अंदर की चीज greater than equal to zero है। और ये हमने अपनी मम्मी की कसम खाई हुई है कि वेवी कर्व लगाना है और कुछ नहीं लगाना। जब भी इनइक्वालिटी आएगी we will go with wavy curve और कुछ नहीं लगाना। मम्मी की कसम खाई थी, भूले तो नहीं हो, भूले तो नहीं हो ना, याद है ना। तो x belongs to minus infinity से माइनस थ्री तक, यूनियन थ्री से लेके इंफिनिटी तक। ये है वो x, ये है वो x जिसको अगर यहां रख दोगे तो ये डिफाइंड होगा, तुमको एक वैल्यू मिलेगी। अगर इसके अलावा कोई x रख दिया तो ये अनडिफाइंड हो जाएगा। जैसे कि यहां पे x zero नहीं है ना, x को जीरो पुट करो, root of zero minus nine is root of minus nine, undefined. Okay, शाबाश। ये अगला देखो, अब ये ध्यान से देखना, y is defined if, दो बातें ध्यान रखना, दो बातें। नंबर वन, ध्यान से, एक तो रूट बैठा है तो पहले मैं रूट को खुश कर रहा हूं, रूट को खुश कर रहा हूं। रूट मेरा खुश होगा अगर उसके अंदर वाली टर्म, रूट के अंदर वाली term greater than equal to zero हो। ध्यान सुनना, रूट खुश होगा अगर रूट के अंदर वाली term greater than equal to zero हो। Do you all agree? भैया यहां पे ये पूरा टर्म डिनोमिनेटर में है तो मुझे डिनोमिनेटर का ख्याल भी रखना है। तो do you all agree it can not be zero? Denominator में बैठा है तो जीरो नहीं बन सकता। समझ आ गया तो चैट में बता दो, फटाफट चैट में बता दो। पहले रूट का ख्याल रखा तो वो greater than equal to zero होना चाहिए था, फिर हमने देखा कि ये टर्म तो डिनोमिनेटर में है तो जीरो तो हो ही नहीं सकती, तो जीरो को हटाया। शाबाश। तो आप कहोगे कि x square minus nine should be greater than zero. Take ten second and जवाब दो, टेक टेन सेकेंड एंड जवाब दो। अगर x square minus nine negative हो जाए, do you agree square root को प्रॉब्लम हो जाएगी? Tell me in the chat. X square minus nine अगर नेगेटिव हो जाए तो स्क्वायर रूट को दिक्कत हो जाएगी, प्रॉब्लम आ जाएगी। Do you all agree? शाबाश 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 शाबाश, ग्रेट। और अब बताओ, अगर x square minus nine zero हो गया तो डिनोमिनेटर को दिक्कत हो जाएगी। Tell me in the chat, do you agree? अगर x square minus nine zero हो गया तो डिनोमिनेटर को दिक्कत हो जाएगी, वन अपॉन जीरो आ जाएगा, वन अपॉन जीरो अनडिफाइंड होता है, इसलिए इसको पॉजिटिव ही होना पड़ेगा। और अगेन वेवी कर्व, जब भी इनइक्वालिटी आएगी तो आप वेवी कर्व ही लगाओगे, वो तुमने बेसिक मैथ में कसम खा चुके हो पहले से, तो आंसर आ जाएगा minus infinity to minus three open, union three to infinity. चक्को फट्टे नहीं जा रहे। एग्जैक्टली डिनोमिनेटर को दिक्कत हो जाएगी अगर जीरो हो गया तो। वेरी गुड। अब थोड़ा बेटर क्वेश्चन देखो, लॉग की बारी आती है। अब लॉग, सुनो मेरी बात, लॉग खुश कब होता है? लॉग खुश कब होता है? पहली बात तो उसका बेस, बेस पॉजिटिव होना चाहिए and not equal to one होना चाहिए। Do you all agree? Base पहले से ही खुश है। Tell me in the chat, do you all agree? Base पहले से ही खुश है, वो नॉट इक्वल टू जीरो भी है, सॉरी वो ग्रेटर देन जीरो भी है और वो नॉट इक्वल टू वन भी है। बेटा वेवी कर्व सब पे लग जाता है, two degree three degree four degree सब पे लगता है, टेंशन मत लो। एग्जैक्टली, तो बेस पहले से खुश है। दूसरा पॉइंट आता है इसका, इसका तुम्हें ध्यान रखना पड़ेगा, बी को पॉजिटिव होना जरूरी है। तो y is defined if, is कहना गलत है भाई, मेरी अंग्रेजी को क्या हो गया है, अंग्रेजी को क्या हो गया मेरी, will be defined, will be defined if जो आपका b है वो ग्रेटर देन जीरो है। सुनो मेरी बात, जब भी आप ऐसा x का वैल्यू लोगे जिसके लिए ये पॉजिटिव आ रहा है, तो उस x के लिए आपको यहां से वैल्यू मिलेगी, ये डिफाइंड होगा। पर अगर आपने x ऐसा ले लिया जिसके लिए ये नेगेटिव हो गया, तो do you all agree, log value नहीं देगा, लॉग वैल्यू नहीं देगा, लॉग अनडिफाइंड हो जाएगा। Tell me in the chat yes और no. So x minus two, x plus two greater than zero लगा दिया वेवी का, बच्चों ने सही जवाब भी दिया था, माइनस इंफिनिटी से माइनस टू, यूनियन टू से इंफिनिटी। एग्जैक्टली, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आगे चलो, थोड़े से बेटर क्वेश्चन, अब थोड़े से बेटर क्वेश्चन की ओर जा रहे हैं हम। आ जाओ बेटा, सॉल्यूशन। अब थोड़ा सा दिमाग ज्यादा लगाना। Y will be defined if, मैं फिर कह रहा हूं, तुम में से दो बच्चे मैं देख रहा हूं उनको दिक्कत थोड़ी सी हो रही है, वो दो बच्चे प्लीज इस लाइन पे फोकस करो, इस लाइन पे फोकस करो, इस पे फोकस कर लिया सारी दिक्कत हट जाएगी। Y will be defined if, लो भैया सुनो, बेस का ध्यान रखना पड़ेगा, बेस का ध्यान रखना पड़ेगा, बेस पॉजिटिव होना चाहिए and base not equal to one होना चाहिए, ये दो चीजों का ध्यान रखना पड़ेगा तो पहले बेस खुश होगा। अब आती है बारी इसकी, Log of a to the base b, b positive, b not equal to 1, and ये जो चीज है वो पॉजिटिव होनी चाहिए। पहले तो मुझे चैट में बताओ, डू यू एग्री ऐसा x जो इन तीनों का ध्यान रखेगा वही x मैं यहां पे पुट कर सकता हूं, कोई और x नहीं पुट कर सकता। पहले तो चैट में मुझे ये बताओ, फटाफट बताओ, डू यू ऑल एग्री? पहले मुझे मैं आंसर नहीं पूछ रहा, पहले कंसेप्चुअल क्लैरिटी पे थोड़ा फोकस करो। यहां पे जो x इन तीनों का ध्यान रखेगा वही x मैं यहां पुट कर सकता हूं, कोई और x पुट किया तो ये वैल्यू नहीं मिलेगी, अनडिफाइंड हो जाएगा। हम्म, शाबाश। तो ये तो पहले से साफ सुथरे हैं, इसको सुथरा बना लेते हैं। X square minus four less than zero, wavy curve सबको आता है, तो यहां से आ गया x lies between minus two and two. अब सुनो, वैसे तो सब बच्चों की प्रैक्टिस अच्छी है, बट स्टिल सुनो ध्यान से। अब मैं चाहता हूं इसका, इसका और इसका common part, common part and and सबको मैथमेटिकल मीनिंग ऑफ एंड याद है ना, साइमल्टेनियसली। एंड का मतलब साइमल्टेनियसली, यानी कि इंटरसेक्शन, यानी कि इंटरसेक्शन। तो मुझे इन तीनों का इंटरसेक्शन करना है। ध्यान से सुनो, तीन चीजों का इंटरसेक्शन कैसे किया जाता है, तीन चीजों का इंटरसेक्शन कैसे करते हैं। पहले एक को प्लॉट करो, जीरो से आगे, पहले एक को प्लॉट करो, उसके बाद उसी में, उसी में दूसरे को प्लॉट करो। X not equal to one को कैसे प्लॉट करेंगे, ध्यान से सुनना। X not equal to one, one के अलावा सब कुछ। Do you understand that? X not equal to one को ऐसे प्लॉट करेंगे, वन के अलावा सब कुछ। तो पहले मैंने इसको प्लॉट किया, फिर सेम में ही इसको प्लॉट किया, थोड़ा डिफरेंट हाइट पे, हाइट डिफरेंट तो रखी ताकि मिक्स ना हो जाए, मिक्स ना हो जाए। अब मैं तीसरे पे आ रहा हूं, अब तीसरे को प्लॉट करो, माइनस टू से टू तक, open open. When you plot all three here, now you can easily see the common part of all the three. अब देखो शाबाश, अब देखो तीनों का कॉमन पार्ट क्या है। ऐसी चीज जो तीनों में आ रही हो, ये तीनों में आ रहा है, वेरी गुड। आ, ये भी तीनों में आ रहा है, very good. Do you agree? ये वाला पार्ट दो में है, तीसरे में नहीं है। Do you agree? ये वाला पार्ट सिर्फ ब्लू और रेड है, ग्रीन तो आया ही नहीं। सब समझ गए? तो कॉमन पार्ट क्या आ गया मेरा, सुनो तो आंसर आ गया x belongs to zero से लेके वन तक, फिर वन से टू तक, या कह लो जीरो से टू एक्सेप्ट वन। मैं कह अगर छा गए मजा आ गया तो हैश टैग वी एल ओ पी लिख दो Mera Bhai लिख दो, लव you to लिख दो मेरे बच्चों, गॉड ब्लेस यू। इस सवाल में काफी कुछ सीखने को है। तीन चीजों का कॉमन पार्ट कैसे देखा जाता है, भैया पहले तो तीन चीजों को लिख लेना आराम से, गड़बड़ नहीं करनी, डिफाइंड का मतलब पता लगना। ओए लव you to मेरे बच्चों जवानों, इस पे जरूर टाइम और भी लगाना। एक सवाल और ऐसा करेंगे, एक सवाल और ऐसा करते हैं। इस सवाल को देखो, एक और सवाल ऑलमोस्ट सिमिलर टाइप का, <clears throat> ऑलमोस्ट सिमिलर टाइप का एक और सवाल देखो, ठीक है। आ जाओ, इसमें ये बैठा है, ये बैठा है। सुनो मेरी बात, एक पॉइंट सुनो, एक पॉइंट सुनो। अगर मैंने x को, बहुत ध्यान सुनना, x को लिया थ्री, x को लिया थ्री, डू यू एग्री ये डिफाइंड होगा? Tell me in the chat. अगर मैं x को थ्री ले लूं, डू यू एग्री ये डिफाइंड है? रूट के अंदर एक पॉजिटिव नंबर आएगा, रूट ऑफ नाइन माइनस फोर, है ना? डिफाइंड है, डिफाइंड है, defined, okay. But do you agree ये अनडिफाइंड है? डू यू एग्री थ्री पे ये अनडिफाइंड है? Log of three minus five, log of negative बन गया। तो तुम बताओ क्या मैं f ऑफ थ्री निकाल पाऊंगा या नहीं निकाल पाऊंगा? बोल दो कि क्या मैं इसको डिफाइंड बोलूंगा या अनडिफाइंड बोलूंगा? बताओ, f ऑफ थ्री को डिफाइंड बोलूंगा, अनडिफाइंड बोलूंगा? अनडिफाइंड बोलूंगा, बिल्कुल, क्योंकि ये तो वैल्यू आ गई बट ये अनडिफाइंड हो गया, तो ओवरऑल अनडिफाइंड हो गया। बस अगर ये बेसिक सी अंडरस्टैंडिंग दिमाग में रख लो तो जब ये ज्यादा फंक्शन, दो तीन चीजें आ जाती हैं, जब दो तीन चीजें आ जाती हैं तो सबका ध्यान रखना पड़ता है, सबका ध्यान। तो आ जाओ, पहले रूट का ध्यान रखो, पहले रूट का ध्यान। रूट कब खुश होगा? जब x square minus four positive होगा। फिर लॉग का ध्यान रखो, ये लॉग कब खुश होगा? जब x माइनस फाइव पॉजिटिव होगा। मुझे दोनों का ख्याल रखना पड़ेगा। And by now you know very well, and का मतलब क्या है? साइमल्टेनियस, मतलब इंटरसेक्शन। तो काम हो गया खत्म। यहां से आ गया x minus two x plus two, wavy curve लगा के आराम से, माइनस टू टू से बाहर, से बाहर, और वहां से क्या आ गया? X greater than five, five. तो कॉमन पार्ट बिल्कुल सही जवाब दे दिया तुमने, मजे से जवाब दे दिया। फाइव के आगे सब कुछ, तो x belongs to five to infinity. Domain का बेसिक कंसेप्ट समझ आ गया? डोमेन का बेसिक कॉन्सेप्ट समझ आ गया? हाँ बिल्कुल बिल्कुल, greater than equal to zero, sorry sorry sorry, हाँ सॉरी सॉरी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, वहां पे इक्वल भी आना था, बिल्कुल बिल्कुल। लड्डू क्वेश्चन हो, आ शाबाश। सो डोमेन का मीनिंग हमें समझ आ गया।
अब सुनो मेरी बात, ये डोमेन का थोड़ा अच्छा क्वेश्चन, मैं ये नहीं कह रहा कि बहुत अच्छा क्वेश्चन, थोड़ा अच्छा। क्यों? क्योंकि इसमें बहुत बच्चे गलती करते हैं। पर आप मेरी बात सुनो, डोमेन एक ऐसा टॉपिक है जो थ्रू आउट this chapter चलता रहेगा। होगा क्या, अभी हमने थोड़ा फंक्शन पढ़ा तो डोमेन के सवाल थोड़े बने, अगली क्लास में हम और फंक्शन पढ़ेंगे तो डोमेन के और सवाल बन जाएंगे, फिर हम थोड़े और फंक्शन पढ़ेंगे फिर डोमेन के थोड़े और सवाल बन जाएंगे। तो इस डोमेन की प्रैक्टिस अच्छे से करनी है। असाइनमेंट जो डीपीपी मिलेगा उसमें सवाल दिए हुए हैं, उसकी प्रैक्टिस अच्छे से कर लेना, क्योंकि ये डोमेन थ्रू आउट चैप्टर चलता ही रहेगा। आ जाओ इस पे आ जाओ। मैक्सिमम बच्चे गलत करते हैं, मैक्सिमम बच्चे अभी भी गलत कर रहे हैं, मैक्सिमम बच्चे गलत करते हैं। सुनो मेरी बात, find the domain of this. मैं एक लाइन लिखूंगा, सच्ची बोलना, तुमको ये फीलिंग आई या नहीं आई, और हाँ यार ये तो ऑब्वियस था। एक लाइन लिखूंगा, ध्यान से सुनो, मैं एक लाइन लिखूंगा और मुझे सच्ची सोच के, मतलब झूठ नहीं बोलना, सच्ची बोलना कि ये फीलिंग आई नहीं आई, अरे हाँ यार ये तो ऑब्वियस है। ठीक है, y will be defined if, if x minus 1, x minus 2, 9 minus 4x square is greater than 0. Do you agree? Only one condition is required. Only one condition is required. भैया रूट डिफाइंड कब होगा? जब उसके अंदर की चीज ग्रेटर देन इक्वल टू 0 होगी। <laughs> Thank you, thank you, God bless you बेटा। घोस्ट नाम बड़ा अजीब सा रखते हो तुम लोग। आई फीलिंग ना, बच्चे गलती क्या करते हैं, बच्चे गलती करते हैं, सर ये ना पॉजिटिव होना चाहिए, सर ये ना नॉट जीरो होना चाहिए, अलग अलग कंडीशंस बनाने लग पड़ते हैं। क्यों भैया, क्यों बना रहे हो? अगर तुमने एक बार ये कह दिया कि ये चीज greater than equal to zero है, everything is taken into account. Tell me the chat yes और नो। अगर तुमने ये कह दिया कि ये चीज greater than equal to zero है, everything is taken into account, everything is taken into account. अपने आप डिनोमिनेटर भी नॉन जीरो बनेगा। याद है ना, जब वेवी कर्व लगाओगे तो wavy curve will take care कि ये जीरो नहीं बनेगा, ये जीरो बन सकते हैं। Wavy care curve will take care of everything. Yes Samarpita, I know about that and I have discussed about that in the beginning बेटा। एग्जैक्टली बेटा नहीं, एक बच्चा कह रहा है सर ओनली ग्रेटर देन, क्यों क्यों बेटा? अगर इस डब्बे की वैल्यू जीरो आ गई, डब्बे की वैल्यू जीरो आ गई, तो क्या ये डिफाइंड नहीं है? Tell me in the chat. अगर ये येलो डब्बा जीरो बन गया तो क्या रूट ऑफ जीरो डिफाइंड नहीं है? डिफाइंड है, बिल्कुल डिफाइंड है। तुम नॉट जीरो कह रहे हो क्योंकि तुम डिनोमिनेटर को जीरो विजुअलाइज कर रहे हो। अरे डिनोमिनेटर जीरो थोड़ी बनना है, ये पूरे का पूरा तो जीरो बन सकता है। चमक गया। तो अब बेटा लगा दो वेवी का फैक्टर बनाने पड़ेंगे। पहले तो नीचे से माइनस कॉमन निकाल के इनइक्वालिटी चेंज कर दी और फिर इसके फैक्टर बना दिए। फैक्टर बनाए बिना वेवी कर्व नहीं लगेगा, याद है ना, पहले फैक्टर बनेंगे। और अब लगा दो वेवी कर्व। लो जी भैया, वन है, टू है, थ्री बाय टू है और माइनस थ्री बाय टू है। So plus minus plus minus plus. तुम चाहते हो less than equal to zero, पहले लेस देन जीरो मार्क करो, लेस देन जीरो, और फिर जहां जहां ये पूरी चीज इक्वल टू जीरो है वो इंक्लूड करो। सबको याद है ना, ये पूरे का पूरा, पूरे का पूरा जीरो कब बनेगा? जब न्यूमरेटर जीरो बन जाएगा, यानी कि वन और टू, तो वन इंक्लूड हो जाएगा और टू इंक्लूड हो जाएगा। This is your answer. बिल्कुल सही लिखा गणेश आपने, गॉड ब्लेस you, शाबाश। आगे नहीं जा रहे सत्यम बेटा, time is five o'clock, okay, and it ends at about seven, seven fifteen, seven, बस दो सवा दो घंटे की क्लास होती है एग्जैक्टली। तो that is your answer. Open minus three by two से one close, open three by two से टू क्लोज, और जैसे कि ये चमकता जा रहा है इसकी इज्जत रखो, अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट करो, शाबाश। तो ये एक डोमेन का थोड़ा बेटर क्वेश्चन है, बट इससे मच बेटर क्वेश्चन आपको अभी अगले सेशन में आएंगे जब आप फंक्शन को और पढ़ते जाओगे, ठीक। बहुत प्यारा क्वेश्चन, इतना प्यारा क्वेश्चन है कि इसको दो मेथड से करेंगे, एक तो प्रॉपर स्टेप बाय स्टेप चलने का तरीका और एक जहां पे लॉजिक लग जाएगा। <laughs> यश, इसमें पता क्या लगाना है, मैंने कोई ऐसी चीज की ही नहीं है जो पता ना लगे। तुम बताओ कौन सी चीज ऐसी जो तुमको पता नहीं लगी थी। आ जाओ। So y will be defined, and वैसे भी बेटा जब सीखते हो ना तो प्रैक्टिस करने के बाद तुम्हारा ये डाउट वैलिड होगा। पहले जब प्रैक्टिस करोगे ना तो तुम्हें काफी कुछ अपने आप ही रियलाइज हो जाएगा। कमलेश बेटा नेगेटिव से मल्टीप्लाई किया था, डिनोमिनेटर में x का कोएफिशिएंट नेगेटिव था तो वो नेगेटिव से मल्टीप्लाई किया था। आ जाओ, y will be defined. अब ध्यान से सुनना, यहां पे दो स्क्वायर रूट बैठे हैं, कैन you see, दो दो स्क्वायर रूट बैठे हैं, दो दो रूट को खुश करना पड़ेगा। आ जाओ, पहले तो इस ब्लू वाले रूट को खुश करते हैं, ब्लू वाले रूट को खुश। सुनो ध्यान से, ब्लू वाला रूट खुश कब होगा? जब one minus x square greater than equal to zero होगा। Tell me in the chat yes और नो। सिर्फ ब्लू की बात कर रहा हूं, सिर्फ ब्लू की। ब्लू वाला रूट खुश कब होगा? जब one minus x square greater than equal to zero होगा। बट do you agree, मुझे इस रेड वाले रूट को भी ध्यान रखना पड़ेगा। अगर इस रेड के अंदर नेगेटिव वैल्यू बन गई तो भी तो पंगा बाजेगा। तो जितने भी स्क्वायर रूट आ रहे हैं सबका ध्यान रखना पड़ेगा। एंड वन माइनस दिस, ये है टर्म जो रेड के अंदर है, greater than equal to zero. यहां तक सबको समझ आता है? मुझे इन दोनों चीजों का ध्यान रखना पड़ेगा, इन दोनों चीजों का ध्यान रखना पड़ेगा। ब्लू रूट भी खुश करना पड़ेगा, रेड रूट भी खुश करना पड़ेगा।
पहले बाहर का बेटा जो मर्जी लिख लो, चाहे इसको पहले लिख लो, मर्जी तुम्हारी यार, तुम ये और ये लिख लो, चाहे इसको पहले इसको लिख लो, ये कैसा डाउट है? वो वैसे डाउट पूछोगे तुम लोग टीचर से कि सर रेड वाला पहले क्यों नहीं लिखा? भाई दोगी मेरा ब्लू का मन किया, मैंने ब्लू पहले लिख लिया, कैसे डाउट पूछते हो? ये कौन सा मैंने किसी को प्रायोरिटी दे दी बेटा, दोनों ही करने हैं। अच्छा अब लगाते हैं वेवी कर्व, तो ये तो आ गया x square minus one less than equal to zero, minus common, और एक्स आ गया वेवी कर्व लगा के माइनस वन से वन, फैक्टराइज किया, वेवी कर्व लगाया माइनस वन से वन। अब रेड पे आते हैं। रेड पे अभी मैं एक छोटा सा धक्का करूंगा, तुमको वो धक्का समझ नहीं आएगा, ठीक है, बट थोड़ी देर बाद उस धक्के को मैं खुद एक्सपोज करूंगा कि मैंने वहां पे धक्का किया था, पर अभी के लिए मैं धक्का कर रहा हूं, पकड़ सकते हो पकड़ लो। सो ये आ गया one greater than equal to this, right, इसको उधर ले गए, मुझे x चाहिए तो मैंने स्क्वेयरिंग की, one greater than equal to one minus x square. अब ये इधर आ जाएगा तो पॉजिटिव बना देते हैं, एक्स स्क्वायर, वन कट गया, greater than equal to zero. और मेरे ख्याल से तुमको ये बताने की जरूरत नहीं है कि ये तो हमेशा ट्रू है, हमेशा ही ट्रू है, एक्स स्क्वायर तो हमेशा ही greater than equal to zero होता है। तो do you understand when I take intersection, तो इंटरसेक्शन यही आ जाएगा, this intersection with real is this only, तो आपका आंसर आएगा माइनस वन से वन। ये तो प्रॉपर मेथड हो गया, ये तो प्रॉपर मेथड हो गया। धक्का कहां पे है मैं थोड़ी देर बाद बताऊंगा, अभी धक्के में घुसेंगे तो आप मेन कंसेप्ट नहीं पकड़ोगे, ठीक है, मैं बताऊंगा धक्का कहां पे, don't worry, मैंने खुद ही कहां बताऊंगा यार। <laughs> अब सुनो मेरी बात, कितनों को ये चमकता है, सोच के बताना, कितनों को ये चमकता है कि ये जो ब्लू वाला रूट है, ब्लू वाला रूट, इसकी value less than equal to one है। ब्लू वाले रूट की value less than equal to one है, कितनों को चमकता है बताओ, tell me in the chat. मैं आउटपुट पूछ रहा हूं, वैल्यू, तो मैं इसको कुछ भी रखोगे इसकी जो वैल्यू आएगी वो less than equal to one आएगी। बताओ कितनों को चमकता है? चमकता है, बिल्कुल चमकता है। शाश्वत तो कर चुका हूं बेटा, पहले किया हुआ है शाश्वत, प्लेलिस्ट में ढूंढो, वो किया हुआ है। <coughs> हाँ यार, क्योंकि ना एक्स स्क्वायर एक पॉजिटिव वैल्यू थी तो तुमने वन माइनस एक्स स्क्वायर कर दिया, तो ये जो वन माइनस एक्स स्क्वायर है ये वैल्यू वन से छोटी है, तो उसका रूट भी वन से छोटा होगा। और तुमको समझता है कि अगर ये ब्लू रूट वन से छोटा है तो रेड वाला रूट तो खुश ही बैठा है। Tell me in the chat, तुम्हें नहीं लगता ये तो यहीं पे दिख रहा है ट्रू है, ये यहीं पे दिख रहा है ट्रू है कि वन से बड़ा होता है? Tell me in the chat, ये तो यहीं पे दिख रहा है कि ट्रू है, ऑलवेज ट्रू। मुझे इसको सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं थी, मुझे इसको सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं थी, मैं यहीं पे कह सकता था ऑलवेज ट्रू है, ये चीज वन से छोटी ही है, तो we could have avoided it.
ये रहा लॉजिकल वे। ये ऐसा नहीं कि हर बार लगेगा, बट यहां पे लग रहा है तो ऐसी ऑब्जर्वेशंस धीरे धीरे आप इकट्ठी करते जाओ, छोटी छोटी चीजें वो टाइम सेव करती हैं आपकी, ठीक है। अब मैं वो बताता हूं थोड़ा धक्का कि मैंने धक्का कहां पे किया था, धक्का कहां पे किया था। स्क्वेयरिंग कैसे कर दिया आपने ये? क्या हम इनइक्वालिटीज में हमेशा स्क्वेयरिंग कर सकते हैं? क्या a greater than equal to b implies a square greater than equal to b square always? क्या ऐसा होता है? ऐसा नहीं होता। A greater than b does not imply a square greater than b square always, ऐसा नहीं होता। ओ, तो फिर यहां कैसे कर दी? इंटरेस्टिंग पॉइंट। एक बच्चा पूछ रहा है क्यों? बेटा एग्जांपल लेके देखो, five greater than minus ten, but five का स्क्वायर जो है माइनस टेन के स्क्वायर से बड़ा नहीं होता, छोटा होता है। तो कैसे कर दिया इनइक्वालिटी को, कैसे आपने हैंडल किया? फाइव ग्रेटर देन थ्री, तो फाइव का स्क्वायर थ्री के स्क्वायर से बड़ा होता है। यहां पे तो ठीक है, यहां पे स्क्वायरिंग कर पा रहे हैं, यहां पे स्क्वायरिंग करने पे इनइक्वालिटी चेंज हो गई, ये ट्वेंटी फाइव बन गया, ये हंड्रेड बन गया। अरे हाँ, एक और एग्जांपल देखो, minus ten is greater than minus twenty, do you all agree? Minus ten बड़ा होता है माइनस ट्वेंटी से, इसका स्क्वायर इसके स्क्वायर से छोटा होता है। तो कभी तो स्क्वायर करने पे इनइक्वालिटी सेम रहती है और कभी चेंज हो जाती है। अरे हाँ यार, ये पॉइंट समझ आया। स्क्वायरिंग करना इतना भी डायरेक्ट नहीं है, कभी तो इनइक्वालिटी सेम रहती है, कभी इनइक्वालिटी चेंज हो जाती है, पता ही नहीं लग रहा, पता ही नहीं लग रहा ये हो क्या रहा है, राइट। अब आ जाओ, अगर इसकी बात करें, सुनो ध्यान से, स्क्वायरिंग करने पे इनइक्वालिटी सेम रहती है अगर, अगर ए और बी दोनों ही पॉजिटिव हो, अगर ए और B, if A and B are greater than equal to zero, दोनों ही, और इनइक्वालिटी चेंज हो जाती है अगर ए एंड बी नेगेटिव हो। पहले तो ये पी जाओ, दोनों पॉजिटिव हो तो स्क्वेयरिंग करने पे इनइक्वालिटी सेम रहती है, अगर दोनों नेगेटिव हो तो स्क्वेयरिंग करने पे इनइक्वालिटी चेंज हो जाती है, बट अगर एक पॉजिटिव एक नेगेटिव है तो कुछ भी हो सकता है, तो कुछ भी हो सकता है। ये समझ आ गया?
एक पॉजिटिव नेगेटिव हो तो कुछ भी हो सकता है, सेम भी रह सकती है, चेंज भी हो सकती है। आए नजारे। तो कभी भी अगर साइन अलग अलग हो ना तो हम नहीं करते स्क्वेयरिंग, तो हम स्क्वेयरिंग नहीं करते, हमें पता ही नहीं होता कि क्या होने वाला है। बट अगर मुझे पता है साइन सेम है तो स्क्वेयरिंग कर देते हैं। पॉजिटिव के केस में इनइक्वालिटी सेम रखते हैं, नेगेटिव के केस में इनइक्वालिटी को चेंज करते हैं। पिछले सवाल में आओ, डू यू ऑल एग्री, ये पॉजिटिव है और ये भी पॉजिटिव है। Do you all agree, do you all agree, ये भी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है। सीक्रेट बता दो सूरज, बता दो। एग्रीड, एग्रीड। एक बच्चा पूछ रहा है हाउ, बेटा ये <laughs> इसका एग्जैक्ट रीजन तो तुमको नेक्स्ट सेशन में मिलेगा जब हम एक फंक्शन पढ़ेंगे, मॉडुलस फंक्शन। अभी के लिए तुमको ये पीना ही पड़ेगा, जिसको नहीं पता है, जिसको नहीं पता है उसने थोड़ा बेसिक ज्यादा अच्छा नहीं पढ़ा हुआ, तो अभी के लिए जिसने बेसिक अच्छा नहीं पढ़ा टेंशन मत लो। Always remember root of anything, anything is positive. बहुत बच्चे रूट ऑफ 25 को प्लस माइनस फाइव लिखते हैं, ये गलत स्टेटमेंट है। रूट ऑफ 5 ओनली 5 होता है, रूट ऑफ 25, ओके। तो रूट हमेशा ग्रेटर देन इक्वल टू 0 होता है, याद रखना। रूट 25 5 ही होता है, प्लस माइनस फाइव नहीं होता। पर सर हमने तो बचपन से प्लस माइनस फाइव पढ़ा है, उसके बारे में बात करेंगे अगले चैप्टर में जब हम मॉडुलस फंक्शन पढ़ेंगे, वहां पे इन चीजों को डिटेलिंग में समझा जाएगा। ठीक है जी, ओके आ जाओ। तो इस करके स्क्वेयरिंग कर सकते थे, that's it. Moving toward almost last question of the day, आ जाओ। ठीक है जी, पढ़ो सवाल पढ़ो। सो इनइक्वालिटी याद रखना, ठीक है। इनइक्वालिटी में स्क्वेयरिंग का क्या सिस्टम होता है, दोनों साइड पॉजिटिव। अच्छा अब यहां मुझे तुम बताओ, ये सवाल बड़ा ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है यार। यहां पे तुम ऑल टुगेदर एक बहुत नई चीज सीखने वाले हो जो कि तुम्हारी सॉल्विंग को एक अनदर लेवल लेके जाने वाली है। इस सवाल को एंड तक आराम से सुनना। डू यू ऑल एग्री, दोनों साइड पे पॉजिटिव नंबर्स हैं तो मैं स्क्वेयरिंग कर सकता हूं और स्क्वेयरिंग करने पे इनइक्वालिटी चेंज नहीं होगी। पहले तो ये बताओ, ये सबको चमकता है, मैं स्क्वेयरिंग कर सकता हूं और स्क्वेयरिंग करने पे इनइक्वालिटी चेंज नहीं होगी। ये दोनों ही चीजें ग्रेटर देन इक्वल टू 0 हैं, दोनों तरफ पे पॉजिटिव नंबर बैठे हुए हैं। हाँ जी, शाबाश। एंड पे एक सॉन्ग सुना दूंगा, मेरे को लग रहा है गला थोड़ा ठीक है तो मैं पूरी कोशिश करता हूं।
एग्जैक्टली स्क्वायर रूट बैठा है, तो स्क्वायर रूट जो है वो हमेशा पॉजिटिव नंबर होता है, याद रखना। स्क्वायर रूट ऑफ एनी, ओ यार मैं सुनो, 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 बात सुनो, प्यार, प्यार से बात सुनो। स्क्वायर रूट के अंदर भी पॉजिटिव आना चाहिए और स्क्वायर रूट की वैल्यू भी पॉजिटिव ही होती है, बस याद कर लो, पी जाओ। स्क्वायर रूट के अंदर भी पॉजिटिव होता है, स्क्वायर रूट की वैल्यू भी पॉजिटिव होती है, बस ऐसे याद कर लो। हो गया याद? Tell me in the chat, याद हो गया? अब तो नहीं भूलेगा ना, अब तो कभी नहीं भूलेगा। रूट के अंदर भी पॉजिटिव होता है, रूट की वैल्यू भी पॉजिटिव होती है, बस ऐसे याद कर लो, कभी नहीं भूलेगा। माता चक दे फटे, आ जाओ थे। तो अब इसको सॉल्व करना था मैंने, तो ये आ गया x square minus thirteen less than zero. Inequality मतलब वेवी कर्व, वेवी कर्व मतलब फैक्टर। सर इसके फैक्टर कैसे बनेंगे? ओए डरो मत, ऐसे बनेंगे कि बच्चे रूट नहीं देख पाते, तो बेटा रूट देख लिया करो। तो वेवी कर्व लगा के आंसर आ गया। या ये मैं चाहता हूं यहां पे रहे, तो मैं एक काम करता हूं, यहां पे जगह बनाता हूं। यहां पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आ रही है, ध्यान से सुनना। माइनस रूट थर्टीन से रूट थर्टीन, या ना एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आ रहा है जो कि तुम्हारी सॉल्विंग को बहुत अच्छा बनाने वाला है। अगर तुमने ये पॉइंट समझ लिया जो बताने लगा हूं, तो फ्यूचर में जाके ये नहीं बोलोगे सॉरी मेरे दिमाग में क्यों नहीं आता, इसके दिमाग में कैसे आता है। अगर नहीं समझा तो बार बार ये आएगा, क्योंकि ये जो अब तुम्हें मैं बताने लगा हूं पॉइंट, वो बहुत जगह यूज होगा। ध्यान से सुनो। एक बात बताओ, तुम्हारा x आया माइनस रूट थर्टीन से रूट थर्टीन, तो यानी कि तुम कह रहे हो कि x को माइनस रूट थर्टीन से बड़ा ले सकते हैं, रूट थर्टीन से छोटा, तो मैं x को वन ले सकता हूं? Tell me in the chat. नहीं, यहां पे बताओ x इक्वल टू वन आपके आंसर में है ना? बताओ चैट में बताओ, x इक्वल टू वन आपके आंसर में है ना अभी? Tell me in the chat. हाँ बेटा कभी हाँ एग्जैक्टली एग्जैक्टली एग्जैक्टली, हाँ वन मेरे आंसर में अभी तक तो है, बट जरा x को वन रखो, x को वन रखो, यहां पे क्या बन रहा है? रखो x को वन रखो, क्या बन रहा है? रखो x को वन, क्या बन रहा है? Root of minus three less than three. ये तो अनडिफाइंड नहीं हो गया, ये तो अनडिफाइंड नहीं हो गया, ये तो अनडिफाइंड हो गया, पंगा पड़ गया, पंगा पड़ गया, यस और नो, पंगा पड़ गया। पंगा क्यों पड़ा? क्योंकि जो जब तुमने सॉल्व किया, तुमने तो रूट को हटा दिया था, तुमने तो रूट को हटा दिया स्क्वायर करके। इस करके सुना ध्यान से, इस करके भैया इसको नहीं पता था, इसको नहीं पता था कि भैया रूट बैठा है, इसने तो इसका आंसर दिया है। Tell me in the chat, इसने तो इसका आंसर दिया है, इसको नहीं पता था कि ऊपर रूट भी बैठा हुआ है। तो जब भी रूट होता है और तुम स्क्वेयरिंग कर देते हो तो आंसर में ऐसी प्रॉब्लम आती है और उसका ध्यान रखने के लिए इस चीज का ध्यान तुम्हें अलग से देना पड़ेगा। तो तुम सुनो मेरी बात, तो ये स्टेप तुम अलग से, अभी मैं इसको मिटाता हूं, मैं बाद में लिखता हूं। इस चीज का ध्यान तुम्हें अलग से देना है। सुनो, also also x square minus four should be greater than equal to zero. Tell me in the chat yes और नो। यहां तक तो ठीक है, but also x square minus four should be greater than equal to zero, because otherwise तो अनडिफाइंड ही हो जाएगा, अदरवाइज तो अनडिफाइंड ही हो जाएगा। तो यहां से आप फैक्टर बना के बताएंगे कि भैया आपका जो x है ना वो माइनस टू और टू के बाहर होना चाहिए। तो यहां पे आपका आंसर आया माइनस रूट थर्टीन से रूट थर्टीन, ठीक है। हनी बेटा आप पांच मिनट लेट हो गए, पांच मिनट पीछे करके देखो आपको सब समझ आएगा, ठीक है। जीरो भी तो हो सकता है ना, हाँ बेटा जीरो तो हो सकता है, इक्वल टू लिखा तो है, ठीक है। सो अब आपका फाइनल आंसर क्या है, सुनो मेरी बात, इन दोनों का इंटरसेक्शन। मैं क्या आए नहीं जा रहे, बिग चक दे। अब मैं कंक्लूड कर रहा हूं, ध्यान से सुनना, कंक्लूड कर रहा हूं। हमें इसको सॉल्व करना था। सबसे पहले तो हमने देखा कि greater than equal to zero है तो मैं रूट स्क्वेयरिंग कर सकता हूं, स्क्वेयरिंग कर सकता हूं, ठीक है। तो मैंने स्क्वेयरिंग कर दी, स्क्वेयरिंग करने का आंसर आया, बट यहां पे मैंने तुमको एहसास दिलाया कि आपके आंसर में x equal to zero, x equal to one आ रहा है, बट जब मैं x को जीरो या वन रख रहा हूं तो ये अनडिफाइंड हो रहा है। फिर मैंने तुम्हें उसका रीजन बताया। रीजन ये आया कि ये जो आंसर आया वो इसका आया है, इसको नहीं पता कि भैया तुमने स्क्वेयरिंग की थी और एक्चुअल क्वेश्चन में रूट बैठा हुआ है। तो जब भी स्क्वेयरिंग करते हैं ना बेटा, सॉल्व तो कर लेते हैं, बट ये वाला स्टेप अलग से किया जाता है कि रूट के अंदर की चीज greater than equal to zero भी होनी चाहिए, और फाइनल आंसर आएगा इंटरसेक्शन। साइमल्टेनियसली ये भी होना चाहिए और वो भी होना चाहिए। तो बेटा ये रहा माइनस रूट थर्टीन से रूट थर्टीन, ओपन, ओपन था ना, ओपन था, और ये है माइनस टू से पीछे और टू से आगे। तो आपका फाइनल आंसर आएगा ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट। चकदे नहीं जा रहे, आगे नहीं जा रहे, ये तुम्हारा आंसर आ गया। बिल्कुल सही लिखा तुमने, फटे चकते। हाँ, मेरे नाम के आगे कालिया क्यों बेटा? कालिया मेरा सरनेम है, मैं my full name is Arvind Kalia, वही वाला कालिया, कितने आदमी थे कालिया, <laughs> सरनेम वही है। वो बेटा इनडेफिनिट इंटीग्रेशन छोड़ दो, क्या करें इसका, कर देते कुछ ना कुछ, टेंशन मत लो बेटा। ये इलेवेंथ की क्लास है, तुम प्लस टू वाले बच्चे क्यों बैठे हो यहाँ पे अभी इस वक्त? <laughs> चलो ओके यश, अब सही हो गया ना, अब तो क्लियर हो गया। <laughs> यस JEE एस्पिरेंट। सो बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज इस पे टाइम लगाना। ऐसे कुछ सवाल मैं अगले दो तीन सेशंस में फिर से करूंगा, ताकि एक तो मैं तुम्हें चेक करूं कि तुमने रिवाइज किया नहीं किया, दूसरा मैं तुम्हारी तैयारी को और पक्का कर दूंगा। ऐसे एक दो सवाल मैं और करूंगा तुम्हारे साथ अभी अगले दो तीन सेशंस में। तो आंसर आ गया माइनस रूट थर्टीन से माइनस टू, फिर टू से रूट थर्टीन, ये रहा आपका आंसर। सो विद that आज का सेशन खत्म हुआ। मैं फिर कह दूं, डोमेन को रिवाइज करते रहना, डोमेन हर एक सेशन में आता ही रहेगा और अच्छे अच्छे सवाल जुड़ते ही रहेंगे। God bless you. And DPP आपके डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वो आपने जरूर करनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब मैं आपको प्रो के बारे में बता देता हूं, सेशन के बिगनिंग में कहा था, एंड पे डिस्कस करेंगे। अब जितने बच्चों के भी प्रो के डाउट्स हैं मुझसे पूछ सकते हैं, पहले मैं बता देता हूं होता क्या क्या फीचर्स है बेटा प्रो में। अच्छा मेरा मुद्दा पहले सुनो, मुद्दा सुन लो, कोचिंग जरूर लो। तुम्हें लगता है यूट्यूब से पूरी कोचिंग लेनी है, पूरा फोकस वहां पे करो, साथ में एक आधा टेक्स्ट बुक अलग से रखो जो आप सॉल्विंग के लिए और प्रैक्टिस, प्रैक्टिस के लिए यूज करो। तुम्हें लगता है मेरे को कोई ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ज्वाइन करना है तो प्रॉपरली vedantu ज्वाइन करो, मतलब इनडिसिसिव मत रहो कि कब करूं क्या करूं। बेटा इलेवंथ पूरी गुजर जाएगी, एंड में जाके लगेगा कि खराब हो गई, तो डिसीजन जरूर लेना है, एक जगह पे फोकस जरूर करना है, ठीक। सो, सबसे पहले तो अगर vedantu की बात करूं, it is best of of course, इसमें कोई दो राय नहीं बेटा। It gives you interactive live classes, जो कि मैं आपको एक डेमो दिखाता हूं। मेरे पास अपने ही सेशन के कुछ क्लिप मैंने रखे हैं जोड़ के। पोस्ट क्लास कंटेंट की बात करें अगर, तो आपको हार्ड कॉपी मिलती है अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हो पूरा, ठीक है। अगर आप वन मंथ का ट्रायल लेते हो तो सॉफ्ट कॉपी मिलेगा आपको। सॉफ्ट कॉपी से मतलब क्या है कि हर एक चैप्टर का एक बुकलेट होता है, हर एक चैप्टर का बुकलेट होता है, और हर एक चैप्टर, हर एक सेशन के असाइनमेंट्स होते हैं, हर एक चैप्टर के असाइनमेंट्स होते हैं, जैसे डीपीपी नहीं होते वो होते हैं। तो तत्व जो कि बुकलेट है, इसमें थ्योरी होती है और साथ में फोर एक्सरसाइजेज होती हैं डिफरेंट डिफरेंट लेवल पे, डिफरेंट डिफरेंट लेवल पे। ये मेन लेवल होता है, ये previous year JEE main question होते हैं, ये एडवांस लेवल होता है, ये प्रीवियस ईयर JEE Advanced होते हैं। तो ये पूरी प्रैक्टिस आपका करवाता है तत्व। तत्व इज अ बुकलेट। ये बुकलेट आपको अलॉन्ग विद थ्योरी, ये आपको हार्ड कॉपी मिलेगी अगर आप पूरा सब्सक्रिप्शन लेंगे, सॉफ्ट कॉपी मिलेगी अगर आप वन मंथ का लेंगे, क्योंकि बिगिनिंग में फिर सॉफ्ट कॉपी देते हैं। टेस्ट आपके फोर्टनाइटली होते हैं एंड एक बार मेन होगा फिर एडवांस होगा, हर एक तरह के आपके पैटर्न के टेस्ट होते हैं इसमें, तभी तो तैयारी पूरी की पूरी होती है आपकी। ऑफ कोर्स डाउट ऐप के थ्रू आप पोस्ट क्लास डाउट पूछते हैं, पोस्ट क्लास। और इन क्लास की बात करें तो ये मेरा वन ऑफ द फेवरेट है, यहाँ पे टू टीचर मॉडल रहता है। होता क्या है कि जब आप ऑनलाइन पढ़ते हो ना तो बिगिनिंग में कई बार बच्चे को भी थोड़ा इनहिबिशन होता है बात करने में, क्योंकि ऑनलाइन में ना लगता है कि यार सर को तंग करूँ ना करूँ, राइट। तो यहाँ पे क्या है, ऑफकोर्स आप सर को तंग कर सकते हो <laughs> बट साथ में बहुत सारे टीचर बैठे होते हैं जो आपके डाउट ले सकते हैं, right. Almost 4 to 5 class teacher बैठे होते हैं जो सिर्फ बच्चों के डाउट ही ले रहे हैं। ये मास्टर टीचर जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ, साथ में क्लास टीचर जो डाउट ले रहे हैं, बीच में मैं भी डाउट ले रहा हूँ, बट अगर मैं कि बीच में पॉइंट पे पढ़ा रहा हूँ और आपको उस वक्त पूछना है तो आप इनसे पूछ सकते हैं। तो all the doubts are taken care of आराम से, अच्छे से। तो ये मेरा पर्सनली फेवरेट रहता है कि बच्चे के डाउट्स में दिक्कत नहीं आती, क्योंकि इट्स लाइक कि एक टीचर पढ़ा रहा है, साथ में 5-6 टीचर ना बच्चों के बीच में बैठे हुए हैं कि आपके जो जो डाउट आ रहे हैं मुझसे पूछते जाओ, right. And of course time time पे पीटीएम्स होती हैं जब उनकी जरूरत होती है। अब मैं आपको एक रियल क्लास दिखाता हूँ कि कैसी दिखती है। ये मेरी अपनी ही क्लास का है, मैंने छोटे छोटे क्लिप लिए हुए हैं कि इस क्लास का स्टार्ट कैसे होता है, जब स्टार्ट हो चुका होता है तो फिर मैं पढ़ाता कैसे हूँ, स्लाइड्स कैसी दिखती हैं, स्लाइड्स पे क्वेश्चन लिखे होते हैं, टीचर खुद भी लिख के समझाते हैं, और जो टीचर लिखते हैं वो बच्चा बाद में डाउनलोड करता है, प्रॉपर फाइल्स बना के रख लेते हैं ताकि नोट्स बने रहें प्रॉपर। पोल लिए जाते हैं, कितनों को समझ आ गया, कितनों को डाउट है। जितनों का डाउट रह जाए वो या तो चैट में क्लियर हो जाता है या क्लास टीचर से क्लियर होता है, या फिर बच्चे को लगे मुझे बात करने की जरूरत है तो टीचर से बात करता है। जैसे अभी मैं इससे बात कर रहा हूँ बच्चे से, इसका डाउट क्लियर कर रहा हूँ, ऐसे टीचर डाउट क्लियर करते हैं। जब सारे डाउट क्लियर हो जाते हैं फिर quiz होता है क्लास में, बच्चे का quiz लिया जाता है कि अभी आप आंसर करो, कॉन्सेप्ट समझ हो गया है, जितनों ने ठीक किया वेरी गुड, जिन्होंने ठीक नहीं किया थोड़ी डांट फटकार लगती है, कोई अच्छे से पढ़ो, ध्यान दो। फिर लीडर बोर्ड बन जाते हैं। तो मतलब होता है कि क्लास में पूरा फ्लो बना रहता है। Yes Prithvi, I talk about it after just 1 और 2 मिनट्स, ठीक है। सो, इस तरह से क्लासेस चलती हैं यहाँ पे। एक एक छोटे छोटे क्लिप्स मैंने क्लास के रखे ताकि आपको पता लगे कि अच्छा कि बहुत कंफर्टेबल होता है कि टीचर से पढ़ा रहा होता है, और ये टीचर फुल मोड में जाके यहाँ पे भी आ सकता है। मतलब अगर टीचर सिर्फ बात कर रहा है, अभी पढ़ा नहीं रहा, तो ये बड़ा स्क्रीन होकर यहाँ पे आ जाता है, तो ज़्यादा बेटर इंटरेक्शन हो जाता है और बातें चल जाती है अच्छी सी। This is how a typical class looks like. और इन्हीं सभी सिस्टम की अगर बात करें, इन सिस्टम, और हाँ जब प्लस टू खत्म होती है तो तत्व के अलावा और रिवीजन मटेरियल अलग से आता है। रिवीजन मटेरियल अलग होता है, ये तत्व जो रेगुलर मटेरियल है, रिवीजन अलग होती है, राइट। तो उस पूरे कंप्रीहेंसिव प्रेपरेशन के करके रिजल्ट्स आते हैं। And let me tell you, जो आपका प्रेपरेशन, जो आपका सब्सक्रिप्शन होता है, फीस देते हो आप, जो कि आप एक फीस दे दोगे, वो सिर्फ प्लस टू के एंड तक नहीं है बेटा, वो JEE के एडवांस तक है, राइट, JEE Advanced तक, प्रॉपर एंड तक। सो, इन्हीं चीज़ों की वजह से ऐसे बेस्ट रिजल्ट्स आते हैं। जैसे कि आप, आप कहीं भी कंपेयर कर लो कंट्री में, you will realise कि इन रिजल्ट्स का अहमियत क्या है। 548 एडवांस सिलेक्शंस का मतलब क्या होता है, कभी नेट पे सर्च करो, पता लगेगा आपको। This is what Vedantu stands for, चाहे वो के वी पी वाई भी क्यों ना हो, the best results in the India, one of the best results.
Right. So these all things are done. और मैं आपको पहले बता चुका हूँ, मेरा, अ, जो है मैंने सेशन की बिगिनिंग में दिखा दिया था कि मेरा माइक्रो कोर्स लॉन्च हो चुका है, तो जितने भी सब्सक्रिप्शन ले चुके हैं वो तो फटाफट उसको ज्वाइन कर ही लो। कमिंग ट्यूसडे से शुरू हो रहा है, सेशन की बिगिनिंग मैंने दिखा दिया था कहाँ पे जाके दिखेगा आपको। एंड जिन्होंने नहीं लिया अभी तक सब्सक्रिप्शन वो फटाफट सब्सक्रिप्शन ले लो और एक प्लान्ड वे में भी तैयारी शुरू कर दो, गड़बड़ मत करो। Join Vedantu if you actually target IIT, अगर टारगेट है, ठीक है, मतलब टाइम पास तो बेटा देखो फिर मर्जी है आपकी, बट I will suggest कि आप एक चीज़ फिक्स करके फोकस करके पढ़ो जरूर। हाँ, वो फोकस कहाँ करना है वो आपकी चॉइस है। मैं सिर्फ सजेस्ट कर रहा हूँ कि अगर आप ऑनलाइन कोचिंग सोच रहे हो, nothing better than this, you can take my words. And, uh, coupon code कैसे लगाते हैं बता देता हूँ, बट यस उससे पहले मैं ये बता दूं, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्योंकि आपको टेस्ट जब आपका सीबीटी मोड का होगा आपको लिंक इसी पे आएगा। जो ट्वेल्थ क्लास है, जैसे आप इलीट लाइव इलेवन चल रहा है, ऐसे इलीट लाइव ट्वेल्थ चल रहा है, ट्वेल्थ इलीट लाइव का पहला मॉक टेस्ट जो है सीबीटी मोड का इसी संडे को है, ठीक है। तुम्हारा भी होगा जब तुम्हारे भी एक दो एक दो चैप्टर कवर हो जाएंगे, फिर तुम्हारा भी मेगा मॉक टेस्ट होगा सीबीटी मोड पे प्रॉपर, ठीक है। एक बच्चा कह रहा है सर मुझे रोहित सर और गब्बर सर का बैच मिला है। यस बेटा, आ, अभी इस वक्त जो बच्चे सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं, अभी जो ले रहे हैं, उनको थर्ड मई का बैच भी मिलेगा और वो चाहे तो इससे अगला बैच भी ले सकते हैं जो कि एटीन मई के आसपास लॉन्च होगा। नॉर्मली फिफ्टीन डे के गैप पे बैच लॉन्च होता है। और जो थर्ड मई को बैच लॉन्च हुआ है उसमें केमिस्ट्री के एचओडी पढ़ा रहे हैं अभिनव सर, मैथ में मेरा बहुत क्लोज फ्रेंड है वो अंकित गुप्ता सर, वो पढ़ा रहे हैं, एंड फिजिक्स में रोहित सर पढ़ा रहे हैं, again my very fast friend. सारे मस्त है। और ये बैच में जो लैंग्वेज ऑफ इंटरेक्शन है वो वैसा ही है जैसा मैं बोल रहा हूँ अभी, ओके, कंटेंट पूरा इंग्लिश एंड बातें हिंदी में, so that is a interaction language. अच्छा सॉन्ग सुनाना है, हाँ सॉन्ग पे भी आना यार, ओके सॉन्ग सुनाता हूँ, पर पहले बोलो लाइक फटाफट दबा दो और सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब कर दो। सॉन्ग मैं सुना रहा हूँ अभी बेटा, और सॉन्ग सुनाने से पहले मैं हल्का सा ये बता दूं कि ये सब्सक्रिप्शन लेते कैसे हैं, क्योंकि बिगिनिंग में जो बच्चे पूछ रहे थे बहुत सब्सक्रिप्शन के बारे में, दे मस्ट बी इंटरेस्टेड, तो मैं उनको बता देता हूँ। इसी सेशन के आप डिस्क्रिप्शन में जाओ, इसी सेशन को क्लिक करो, ठीक है, और डिस्क्रिप्शन में आपको यहां पे दिख जाएगा वेदांतु प्रो सब्सक्रिप्शन, ठीक है, बस इस लिंक को क्लिक करना है आपने, क्लिक करो। अच्छा, आपको अगर सिर्फ सीबीएसई का बैच लेना तो आप यहाँ पे एडिट दबा के सीबीएसई दबा सकते हो। बाय डिफॉल्ट ये JEE का बैच है और JEE में पूरा पढ़ाया जाता है, जो स्कूल का है, जो कंपटीशन का पूरा पढ़ाया जाता है। बट अगर आपको एक्सक्लूसिवली सीबीएसई चाहिए तो इस एडिट पे क्लिक करके यहाँ पे आप सीबीएसई भर सकते हो, ठीक है, ओके। तो नीचे जाओ, यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट जो सब्सक्रिप्शंस हैं, लाइट, क्लासिक, प्लस, इसमें जो फीचर्स है पता लग जाएंगे। मैं मेंशन कर दूं, गॉड ब्लेस यू जय जय, I hope I see you soon in my micro course as well.
सो, uh, हाँ, मैं ये क्लियर कर दूं, सब्सक्रिप्शन में सिर्फ फीचर का फर्क है, बैच वही होता है। ओके, बैच वही होता है, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि जो कम पे करेगा उसका अलग बैच है, जो ज्यादा पे करेगा उसका अलग बैच, नो, फीचर का फर्क है। ऑफकोर्स जो बेटर, जो हाई फीचर वाला सब्सक्रिप्शन लेगा उसका कॉस्ट थोड़ा ज्यादा रहेगा, बट उसको फीचर ज्यादा मिल जाते हैं, पर्सनल टीचर मिल जाता है, डाउट सॉल्विंग ऐप का ज्यादा एक्सेस मिल जाता है। पर्सनल टीचर एक बहुत बड़ी चीज है जो आपको हर समय हेल्प करता है, राइट। और ये जो फीसेज यहाँ मेंशन है, पहले बता दूं, ये पूरे दो साल की फीस है, दो भी नहीं, टिल your JEE advance, यानी कि जब तुम इलेवंथ खत्म करोगे, ट्वेल्थ खत्म करोगे, JEE दोगे, तब तक की फीस है ये, ठीक है। और इसमें पूरी कोचिंग इंक्लूडेड है, PCM JEE level plus CBSE भी आप में इंक्लूडेड है, इसमें ऑप्शनल है, ठीक है। बाय डिफॉल्ट आपको JEE का बैच मिलता है, बट आप चाहो तो सीबीएसई का बैच भी इसी में एनरोल कर सकते हो। तो इसमें आपको पीसीएम JEE का प्रॉपर बैच प्लस सीबीएसई का बैच अगर आप ज्वाइन करना चाहो तो वो आपके लिए फ्री होता है, जो कि अकेले सीबीएसई वालों के लिए पेड है ऑफकोर्स। साथ में माइक्रो कोर्सेज, जैसे कि मेरे माइक्रो कोर्स आपको यहाँ मिलेंगे, जहां पे मैं आपको कंसेप्चुअल बिल्डिंग वाले वो सारी चीजें पढ़ाऊंगा जो आपको इसमें बहुत स्ट्रांग बना देंगी, and you will become a better contender for IIT. I will teach you basically मेरे माइक्रो कोर्स मैक्सिमम जो होंगे वो इसी नेचर के होंगे कि किस तरह से आपको अपना फाउंडेशन स्ट्रांग बनाना है, कंसेप्चुअल स्ट्रेंथ बनानी है, किस टॉपिक को कैसे पढ़ना है, वो सारे माइक्रो कोर्स में पढ़ाऊंगा, टॉपिक भी और उनको पढ़ना कैसे वो भी, ठीक। मेरा पहला माइक्रो कोर्स ट्यूसडे को ही शुरू हो रहा है, जो कमिंग ट्यूसडे है। सेशन की बिगनिंग मैंने पूरा बता दिया था, तो अगर मिस किया वो बिगनिंग में देख लेना कि कैसे मेरा वाला आपने ज्वाइन करना है। Yes yes yes, so fees आप कोई भी ले सकते हो। अगर अफोर्डेबिलिटी की बात करें तो ये बहुत अफोर्डेबल है, पर मंथ दो सवा दो हज़ार भी नहीं पड़ता। और अगर आप अफोर्डेबिलिटी का इशू नहीं है then you should go for this thing, क्योंकि इसमें आपको पर्सनल टीचर मिलता है जो कि बहुत बड़ी बात होती है, ठीक है। तो it's completely your choice. तो अगर आप ये ज्वाइन करना चाहते हैं मंथ भी ले सकते हैं, but I will suggest go with the complete year. आप इसको ईएमआई में पे कर सकते हो कंफर्ट के लिए, अगर आपको लगता है कि बड़ा पेमेंट मुश्किल होता है, क्योंकि मैं वन मंथ इसलिए नहीं बोलता क्योंकि वन मंथ में ना फिर आप जजमेंटल मोड में रहते हो बहुत ज्यादा, इसलिए मैं कहता हूं हमेशा गो फॉर कंप्लीट कोर्स। आपने कोचिंग ज्वाइन करनी करो, फुल को पढ़ो, okay. This will take care of your complete JEE preparation along with CBSE, this will take care hundred percent, okay. So बस यहाँ पे कोड टू लग जाता है, बस चाहे ईएमआई दे दो, चाहे डायरेक्ट पेमेंट कर दो, जैसे पेमेंट करना कर दो, and you will be a part of it. And कर लो ज्वाइन अगर अभी तक नहीं किया है। यस अभिनव, जिन्होंने वन मंथ सब्सक्रिप्शन लिया उनको पहले सॉफ्ट कॉपी मिलता है तत्व का, जो बुकलेट होती है, ठीक है। जो फुल ईयर लेते हैं उनको हार्ड कॉपी मिलती है, ठीक है। एक्चुअली होता क्या कि जो डिलीवरी होती है हार्ड कॉपी की वो होती है करीबन ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव डेज में है, क्योंकि टाइम लगता है ऑल ओवर इंडिया डिलीवरी में, इसलिए जो वन मंथ सब्सक्रिप्शन है उनको सिर्फ सॉफ्ट कॉपी मिलेगा, याद रखना, ठीक है। Okay Ganesh, God bless you. And now let us come to trial. Trial क्या दिया, सॉन्ग।
गाने की अगर बात करें, यार आज गाना गाते हैं, थोड़ा टाइम भी पाँच छः मिनट ही बचे बेटा, I need to take rest also, मेरा आठवें सेशन भी है, तो एक छोटा सा गाना गाएंगे फिर हम चलेंगे इंजॉय करके। और बुक्स की बात करें, मेरा मैथ का और केमिस्ट्री का दोनों का बेस्ट बुक का, अ, सेशन हो चुका है। मैथ्स की बेस्ट बुक मैंने सेशन लिया था, केमिस्ट्री की बेस्ट बुक्स आपके जो दोस्त हैं मोहित सर उन्होंने सेशन लिया था, वो देख लेना, ठीक है, ओके। और गाना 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 गाना, अच्छा ओल्ड सॉन्ग या मीडियम लेवल सॉन्ग, मीडियम या नया types, Rahman that you need to decide, जहां पे जरूरत फुलफिल होती है वहां पे पढ़िए आप बेटा। बेटा मेरे कोर्स जो मेरा माइक्रो कोर्स उसका नाम है अलजेब्रा एंड ट्रिग्नोमेट्री फाउंडेशन वन, ये है मेरे कोर्स का नाम। हम्म, मीडियम, मीडियम सा गाना गाए, मीडियम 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 बोले तो हिंदी में मीडियम, एक तो सोचा ना ना दिमाग में कुछ नहीं आता यार। आ, yes of course Harsh, without any problem, it depends upon your focus and your dedication. मेरे सपनों की रानी, वो तो पुराना हो गया बेटा बहुत। <laughs> हम्म, वो गाता हूँ, <clears throat> मतलब वर्ड्स भूल गए तो माफ कर देना भैया, गले ओ यार लग जा गले बड़ा प्यारा गाना है। लग जा गले के फिर ये हसी रात हो ना हो, शायद फिर इस जन्म में मुलाकात हो ना हो, लग जा गले से हूँ हमको मिली है आज ये घड़ियां नसीब से, जी भर के देख लीजिए हमको करीब से, फिर आपके नसीब में ये रात हो ना हो, शायद फिर इस जन्म में मुलाकात हो न हो, लग जा गले से। गॉड ब्लेस यू ऑल, जल्द ही मिलेंगे। एंड, uh, बेटा इलेवेंथ में अपकमिंग माइक्रो कोर्स में देखना, मैंने बेटा बिगिनिंग में बताया, सेशन का बिगिनिंग देख लो, वहां मैंने बताया हुआ है कि मेरा माइक्रो कोर्स कहाँ पे है, ठीक है। चलो गॉड ब्लेस यू ऑल, सीखते रहो, मजे करते रहो, दोस्तों को सिखाते रहो, and share the positivity around yourself. खुद खुश रहो, लोगों को भी खुश रखो, इस समय में खासकर सबको बहुत जरूरत है, ठीक है। ओके बेटा, God bless you, love you very much, take care. <laughs> Okay, God bless you, bye bye. Okay bye, take care. Yes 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 बेटा, यस ऑफ कोर्स। ओके, अगला गाना अगली क्लास की बिगिनिंग में गाऊंगा, लुका छुपी बहुत हुई, ठीक है। अगला session I start with this song, लुका छुपी बहुत हुई, सामने आ जाना, ठीक है। ओके। <laughs> मानसवी नहीं, बस कोशिश है, अभी तो लो है बेटा, अभी तो एनर्जी। <laughs>